कर दें। हाँ जी, हमने क्या पढ़ लिया था? Company limited by shares, company limited by guarantee पढ़ चुके थे क्या? Unlimited company, private company, public company, OPC and one person company और स्मॉल कंपनी भी पढ़ लिया था। याद है सब कुछ? चलो देखते हैं। कशिका मैडम आप बताइए स्मॉल कंपनी की डेफिनेशन। पॉज कर देता हूं जब तक, बेमतलब में टाइम बढ़ जाएगा। आइए बेटा, हम टाइप्स ऑफ कंपनी पे थे और हमने काफी सारी चीजें खत्म भी कर ली है। जो कुछ कुछ डेफिनेशन अभी बची हैं मैं वो आपको समझा देता हूं। पढ़े? रेडी हो सब लोग? अब पूछ नहीं रहा, अब कूल हो जाओ बिल्कुल। पूछूं मतलब पढ़ाऊं? आ जाओ, वो आत्मा में से जाता नहीं है ना पूछने का, आदत पड़ी हुई है। आइए हम पढ़ रहे हैं बेटा गवर्नमेंट कंपनी, यानी एक कंपनी को हम गवर्नमेंट कंपनी कब बोलेंगे? अरे रुक जाओ, पूछ पूछ रहा नहीं हूं भाई, रुक जाओ रुक जाओ, थामो, पूछेंगे, पहले पढ़ाने तो दीजिए मैडम, पूछेंगे। बहुत नॉलेज भर के आई है, उगल रही है नॉलेज, ज्यादा हो गई है। जब कभी कभी ज्यादा हो जाती है तो वॉमिट हो जाती है ना लोगों को। दीदी को नॉलेज ज्यादा हो गई है, संभालो, आ जाओ। सेक्शन टू क्लॉज 45 बताता है government company means any company, कोई सी भी कंपनी हो सकती है। कह रहे government company means any company in which not less than 51% of paid up share capital is held by, या तो किसने हेल्ड कर रखी हो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने या स्टेट गवर्नमेंट ने और गवर्नमेंट्स ने, यानी दो स्टेट मिलके, समझ में आ रहा है, और पार्टली बाय सेंट्रल गवर्नमेंट और partly one or more state government, यानी गवर्नमेंट का जिसमें हस्तक्षेप आ जाएगा और वो हस्तक्षेप कितना होगा, 51% तक का होगा, तभी हम किसी कंपनी को क्या बोलेंगे, गवर्नमेंट कंपनी बोलेंगे, अनलेस एंड अनटिल वो गवर्नमेंट कंपनी नहीं कहलाएगी। समझ में आ रहा है? हाँ, एक बार फिर से पढ़ें, देखिए कह रहा है क्लॉज क्या है, 45, government company means a company in which not less than 51% of the paid up share capital held by central government, state government और गवर्नमेंट, और पार्टली बाय सेंट्रल और पार्टली बाय वन और मोर स्टेट गवर्नमेंट। पढ़ लिया। अब मेरा क्वेश्चन है, कोई हम कहां थे बेटा, गवर्नमेंट कंपनी। अब मेरा क्वेश्चन है, जो जिनकी नॉलेज लोग उगल रहे थे ना, जो उनके लिए क्वेश्चन है मेरा, ध्यान से सुनना, सुन लेना प्लीज। एक कंपनी है ए लिमिटेड, कौन सी कंपनी है, ए लिमिटेड। इसमें बेटा 45% सेंट्रल गवर्नमेंट ने होल्डिंग ली हुई है। किसने? सेंट्रल गवर्नमेंट ने 45% इसकी पेड अप शेयर कैपिटल ली हुई है। पीयूएससी समझ गए ना, पेड अप शेयर कैपिटल ली हुई है। कितनी? 45%। और एक कंपनी है ओएनजीसी, क्या है? ओएनजीसी, ये गवर्नमेंट कंपनी है। ये क्या है? गवर्नमेंट कंपनी है। इसने बाकी बेटा 8% ली हुई है होल्डिंग इस ए लिमिटेड की। क्या ए लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी कहलाएगी? सबसे पहले क्वेश्चन उन्हीं से है जो डेफिनेशन एडवांस में बता रहे थे, कॉल्स इन एडवांस वाले बच्चे। बताइए मैम, होगी? चलो दीदी ने अपना जवाब दे दिया, होगी। बाकी कितने बच्चे दीदी से सहमत हैं? क्या ए लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी होगी? हाँ वाले कितने पहले बताएँ। एक हाँ वाली है। ना वाले कितने बताएँ? कोई ना वाला नहीं है, एक ना वाला है, बाकी सब नोटा, किसी को वोट नहीं देना, बैठने आए हो। बोलो यार, ऐसे तो मेरे में भी एनर्जी नहीं आएगी, डाउन हो जाऊँगा मैं। हाँ या ना तो बोलो। हम्म? क्यों नहीं होगी? होगी, हो सकती है, किसी को लग रहा है हो सकती है। गुरलीन मैडम बताइए। Less than 51%, not less than लिखा है मैडम। हाँ, तो अगर ये 45 और 8 को मिला देंगे कितना हो जाएगा? होगी या नहीं होगी? आंसर क्वेश्चन ये है। प्लीज बताएँ, जल्दी जल्दी जवाब दें। कितने बच्चे कह रहे हैं होगी? कितने बच्चे कह रहे हैं होगी? और कितने बच्चे कह रहे हैं नहीं होगी? चलो कुछ ने तो पार्टिसिपेट करा। जो कह रहे हैं नहीं होगी उनमें से परी मैडम से मेरा क्वेश्चन है, क्यों नहीं होगी?
जल्दी बताइए यार, इतना टाइम नहीं है। पब्लिक होगी या नहीं होगी, गवर्नमेंट होगी या नहीं होगी? गवर्नमेंट कंपनी की डेफिनेशन पढ़ रहे हैं मुन्ना, उनको पता ही नहीं है पढ़ क्या रहे हैं, पब्लिक होगी या नहीं होगी। काश मेरे पे राम वाला तीर होता ना, मैं अभी मार देता। क्या? चलो क्वेश्चन दोबारा बोलता हूं, सुनिएगा ध्यान से। अभी दीदी भी आई है, नई दीदी भी पार्टिसिपेट कर लेगी। सुनिए, एक ए लिमिटेड कंपनी है, हाईलाइटेड दिख रहा होगा, नहीं दिख रहा? आंखें लगवाऊं आपकी? नहीं। ए लिमिटेड कंपनी है एक, जिसमें 45% paid up share capital held करती है सेंट्रल गवर्नमेंट, सही है। एक कंपनी है ओएनजीसी, जो कि एक गवर्नमेंट कंपनी है, उसने इसमें होल्ड कर रखा है 8%। कितना? 8%, ठीक है। तो क्या ये ए लिमिटेड गवर्नमेंट कंपनी होगी? आप बोलोगे तो डेफिनेशन दोबारा पढ़ा दूंगा। कैलकुलेटर निकालो, मेरे को पहले बता दो जो बोल, चलो होगी वाले से पूछते मैडम आप बोलो, श्रीवास्तवा मैडम क्यों होगी? है, बहुत बढ़िया। आगे अगर उसकी यहां पे लिखा है सब्सिडरी होगी तो, हाँ तो सब्सिडरी कैसे हो जाएगी? सुनिएगा क्या लिखा है देखो, and the section include a company which is a subsidiary of such government company, है ना। क्या 8% होने से सब्सिडरी बन गई वो? हेलो, अभी होल्डिंग सब्सिडरी पढ़-, पढ़ाऊंगा, उसमें 50% से ज्यादा का होना चाहिए शेयर, तब होल्डिंग सब्सिडरी का रिलेशनशिप बनता है। बताइए क्या 8% गवर्नमेंट कंपनी ने होल्ड करा है तो वो सब्सिडरी हो गई क्या ए लिमिटेड उसकी? नहीं हुई। 50 होता है, मैंने बता दिया, अभी पढ़ाया नहीं है, पढ़ाऊंगा। बताइए। हाँ हेलो, नहीं होगी। टोटल मिला के इतना हो रहा है, ध्यान से देख लो। हाँ वो बोल रही होगी। आप बताइए मैडम क्यों होगी? 51 होना चाहिए। चलिए मैं आंसर बता देता हूं, सुनिएगा आप ध्यान से, ध्यान से सुनिएगा प्लीज, तभी मजा आएगा। ये बेटा गवर्नमेंट कंपनी नहीं होगी। रीजन सुनिए, ध्यान से सुनिएगा। क्या लिखा है डेफिनेशन में, या तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास हो या स्टेट गवर्नमेंट के पास हो या स्टेट गवर्नमेंट्स मिला के ले रही हो या पार्टली स्टेट पे हो पार्टली सेंट्रल पे हो। क्या ये कोई सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट है? क्या ये कोई सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट है? नहीं। गवर्नमेंट कंपनी क्या है, सेंट्रल गवर्नमेंट हो जाती है? क्या गवर्नमेंट कंपनी स्टेट गवर्नमेंट हो जाती है? क्या गवर्नमेंट कंपनी दोनों हो जाती है? नहीं। तो यहां पे बोला जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के पास कितना है, बस 45। 45 होने से कोई गवर्नमेंट कंपनी नहीं बनेगी। समझ में आया? समझ में आया क्या? हाँ बोलो बोलो। तो यानी जो 51 आपको चेक करना है। अब दूसरा क्वेश्चन, एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसने रखा है 50%, एक स्टेट गवर्नमेंट है, इसने लिखा है, रखा है 0.99%, और ये कंपनी है हमारी एक्स लिमिटेड। बताइए गवर्नमेंट कंपनी होगी? हाँ, क्यों? क्योंकि ये लेस देन 51 है। कितना है ये? 50.99%, तो ये लेस देन 51 है, तो इस केस में नहीं होगी। ऐसे सोचना है डीप में जाके, समझ में आ रहा है आपको? इतना दिमाग लगाना है, कहने का मतलब आ रहा है। तो अगर मैं इसको ये बोल दूं कि 51 इसमें 0.01 जोड़ दें, 001, तो हो जाएगी पक्का। 51 होना चाहिए, नॉट लेस देन 51 का मतलब क्या है, 51 और मोर देन 51 होते ही आप गवर्नमेंट कंपनी बन जाओगे। सुनिएगा, इसमें एक लाइन और जुड़ी हुई है, कह रहा है and the section includes a company which is a subsidiary company of a government company. तो अगर कोई कंपनी किसी गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी कंपनी भी है, किसी गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी कंपनी भी है, तो उसे भी हम गवर्नमेंट कंपनी बोलेंगे। अभी ये पढ़ाऊंगा कि सब्सिडरी किसको बोलते हैं और होल्डिंग किसको बोलते हैं, अभी वहां दिमाग आपको नहीं लगाना। क्या बोला मैंने?
अगर कोई कंपनी किसी गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी भी है, अगर कोई कंपनी किसी गवर्नमेंट कंपनी की सब्सिडरी भी है तो हम उसको भी गवर्नमेंट कंपनी बोलेंगे। अभी पढ़ाऊंगा सब्सिडरी और होल्डिंग होता क्या है। इतना समझ में आया? गवर्नमेंट कंपनी बिल्कुल क्लियर है। कोई आपसे खेला करेगा इसमें कॉलेज में तो आप फंस तो नहीं जाओगे? हाँ बताओ, अरे बोलो, कोई आपसे पूछेगा मतलब क्वेश्चन तो फंस तो नहीं जाओगे? आप उल्टा फंसा दोगे। आप फंसा सकते हो किसी को इसमें? सर इसमें क्या फंसाना, जिसमें फंसाना चाह रहे हैं उसमें तो फंस नहीं रहा है वो। चलो आइए नेक्स्ट आ रहा है बेटा फॉरेन कंपनी। फॉरेन कंपनी मतलब तुरंत तैयार, फॉरेन, फॉरेन कंपनी बोले तो ये बार बार बोल लिया, ये बार बार बोल लिए, देख लो, संभाल लो इसको। आइए पढ़ा देता हूं। कह रहा है foreign company means a company, please इधर, foreign company means a company और बॉडी कॉर्पोरेट इनकॉर्पोरेटेड, नेपाल में इनकॉर्पोरेट हुई है तो फॉरेन कंपनी है। हाँ, पाकिस्तान में इनकॉर्पोरेट हुई है तो एलियन एनिमी, पाकिस्तान में इनकॉर्पोरेट हुई है तो तब भी फॉरेन कंपनी है। आइए आगे, इतने से काम नहीं चलेगा सिर्फ, लेकिन सुनिए प्लीज, हेलो इधर, इतने से काम नहीं चलेगा। इनकॉर्पोरेट हुई है आउटसाइड इंडिया और उसका क्या है, has a place of business in India whether by itself और through an agent physically और through electronic mode and conduct any business activity in India in any other manner. कह रहा है इनकॉर्पोरेट तो आप बाहर हुए हो, लेकिन आप धंधा कहां पे कर रहे हो? इंडिया में। तो हमने आपको किस डेफिनेशन में डाल दिया? फॉरेन कंपनी की। आ रहा है समझ में? तो क्या बोलोगे अगर मैं पूछूंगा कि फॉरेन कंपनी का मतलब क्या है? Sir incorporated outside India, having place of business in India और कंडक्ट एनी एक्टिविटी और बिजनेस इन इंडिया। आ रहा है? जैसे example Facebook, Google, Apple, Netflix, Amazon, दुनिया भर की कंपनियां हैं। हाँ आ रहे? फॉरेन कंपनी क्लियर है? हाँ, तो अगर आपसे पूछा जाएगा फॉरेन कंपनी का मतलब तो क्या बोलोगे? इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया, यानी कहीं बाहर उसका इनकॉर्पोरेशन हुआ है, उसका जो जन्म हुआ है, उसका जो रजिस्ट्रेशन हुआ है वो बाहर हुआ है, लेकिन वो धंधा कहाँ कर रही है? इंडिया में कर रही है। तो उसको हमने क्या बोल दिया? फॉरेन कंपनी बोल दिया। आ रहा है? पक्का पक्का? सिर्फ ये मत बोलना कि इनकॉर्पोरेट बाहर हो गई और फॉरेन कंपनी हो गई, नहीं होगी। फॉरेन कंपनी कब होगी? इनकॉर्पोरेट बाहर हुई है और धंधा इंडिया में चल रहा है, तो हमारे लिए वो foreign company. Getting my point? चल सकते हैं? आ रहे हैं समझ में? आइए, जरूरी नहीं है। एमएनसी तो इंडिया की कंपनी भी बन सकती है ना, कोई इंडिया की कंपनी है उसे भी एमएनसी बोल सकते हो अगर वो अलग-अलग नेशनल में काम कर रही है तो, है ना। फॉरेन उसे बोलेंगे जो बाहर रजिस्टर्ड हुई है। चले, हाँ बोलो बोलो, आइए सेक्शन 8 कंपनी पढ़ा दूं बेटा? हाँ आइए, कह रहा है कंपनी नॉट फॉर प्रॉफिट और not for not profit company, जिसको आप पढ़ते भी हो ट्वेल्थ में एनजीओ के नाम से, आपने एनजीओ की अकाउंटिंग करी होगी, npo एनजीओ की क्या बनाते थे उसमें आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर और रिसिप्ट एंड पेमेंट अकाउंट और बैलेंस शीट बनाते थे, है ना। पढ़ा है आपने एनजीओ एनजीओ का? नहीं पढ़ा। इसमें तो होगा, फाउंडेशन में तो होगा। पढ़ रहे हो? अभी पढ़ाया नहीं सर ने, चलो कोई बात नहीं, पढ़ा देंगे। आइए बेटा, हमारे इंडिया में इस तरह की, सुनिए, अगर आपको कोई चैरिटेबल रिलीजियस काम करना है, कोई भी ऐसी चीजें करनी है जिनके ऑब्जेक्ट में, सुनिएगा प्लीज प्लीज सुनिएगा, जिनके ऑब्जेक्ट में ये सारी चीजें आती हैं, देखिएगा, commerce, art, science, sport, education, research, social welfare, religion, charity, protection of environment, ETC. अगर ये आपको काम करना है, यानी आप कंपनी खोलना चाहते हो किसी कॉमर्स को बढ़ावा देने के लिए, किसी आर्ट को बढ़ावा देने के लिए, किसी साइंस को बढ़ावा देने के लिए, स्पोर्ट को बढ़ावा देने के लिए, एजुकेशन को, रिसर्च को, सोशल वेलफेयर को, रिलीजियस को, चैरिटी को, प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट को, तो आप सेक्शन 8 कंपनी खोल के काम कर सकते हो। ये जो कंपनियां होंगी ये नॉट फॉर प्रॉफिट होंगी, इनका जो मोटिव होगा वो प्रॉफिट कमाना नहीं होगा, ये सोशल वेलफेयर के लिए काम करेगी। जिस ऑब्जेक्ट के लिए आपने इस कंपनी को इनकॉर्पोरेट करा होगा वो उस ऑब्जेक्ट के लिए ही पार्टिकुलरली काम करेगी और जितना भी पैसा होगा उसी ऑब्जेक्ट में लगाया जाएगा। समझ में आ रहा है? आ रहा है या नहीं आ रहा? हाँ बोलिए। इन सब ऑब्जेक्ट को आप याद कर लोगे? हाँ मैं याद करवा दूं आपको, आइए याद करते हैं। बेटा जब हम टेंथ पास होते हैं तो हमें चुनना पड़ता है कॉमर्स लें, आर्ट लें या साइंस लें, तीन चीज याद हो गई। उसके बाद ट्वेल्थ पास हो गए तो आपको चुनना है कि स्पोर्ट्स में जाना है या एजुकेशन में जाना है। ट्वेल्थ पास हो गए, आपको चुनना है किसमें जाना है, स्पोर्ट्स में या एजुकेशन में। कहीं पे भी जाओगे रिसर्च करनी पड़ेगी, काम करोगे जब बड़े बन जाओगे सोशल वेलफेयर के लिए, रिलीजन आपको मानना पड़ेगा, चैरिटी करते हुए प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट करोगे आप। याद हो गया?
कॉमर्स, साइंस, आर्ट, उसके बाद जाना कहाँ है? स्पोर्ट्स में या एजुकेशन में, रिसर्च दोनों जगह होगी, सोशल वेलफेयर करोगे, पैसा कमा के चैरिटी करोगे, और रिलीजन तो मानना ही है, वो तो राम, राम तो सबसे ऊपर है आजकल, है ना, तो राम जी को तो हमें मानना ही है, है ना। और प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरनमेंट के लिए लास्ट में आप काम करोगे। मोस्टली आपको याद हो जाएँगे, आप लिख सकते हो, कंटेंट आपको आ जाएगा लिखोगे ना, है ना। तो अगर आपको लिखना है कि सेक्शन 8 कंपनी कौन सी होती है तो आप क्या लिखोगे? आइए पढ़ते हैं क्या लिखोगे। कहता है section 8 of the Company Act 2013 deals with the formation of company which are formed to promote the charitable object of commerce, art, science, sports, education, research, social welfare, religion, charity, protection of environment, etc., and such company intended to apply its profit for promoting its object and prohibiting the payment of any dividend to its member. यानी इससे पैसा कमा के आप बाहर नहीं बांट सकते, जो भी पैसा आप कमाओगे वो कंपनी में ही आपको लगाना पड़ेगा, इसलिए वहां पे प्रोहिबिशन है कि आप डिविडेंड नहीं बांटोगे। डिविडेंड क्या होता है? प्रॉफिट का हिस्सा जो किसको मिलता है? शेयर होल्डर को। तो यहाँ पे भैया प्रॉफिट का हिस्सा कहीं नहीं जाएगा, क्योंकि कंपनी कैसी है? एनजीओ है, npo है, तो उसका जो प्रॉफिट होगा उसके ऑब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। गेटिंग my point? आ रहा है या नहीं आ रहा? देखिएगा, कह रहा है example of section 8 company are FICCI, ये एसोसिएट, ये जो भी एसोसिएशन है, नेशनल स्पोर्ट्स क्लब, सीआईआई, ये जितने भी क्लब्स वगैरह होते हैं, स्पोर्ट्स क्लब बनते हैं, चैरिटेबल क्लब्स बनते हैं, ऑर्फन हाउसेस खोले जाते हैं, ओल्ड एज हाउसेस खोले जाते हैं, ये सब काम आप कर सकते हो सेक्शन 8 कंपनी बना के। जब आप फ्यूचर में बहुत सारा पैसा कमाओगे तो आप भी ऐसा कोई काम करना जो सोसाइटी के लिए और रिलीजन के लिए या किसी भी चीज में चैरिटेबल पर्पस के लिए काम आए। डन। तो आप किस सेक्शन में अपनी कंपनी इनकॉर्पोरेट कराओगे अगर आप कोई चैरिटी का काम करोगे तो? सेक्शन 8 कंपनी। सही है? आ रहा है या नहीं आ रहा? हाँ, क्या बांटोगे? बोलो बोलो। अच्छा, ऐसा कुछ बांटोगे जो बोल भी नहीं पा रहे। डॉर्मेंट कंपनी, आइए अगला डॉर्मेंट कंपनी प्लीज। क्या क्या पढ़ा हमने अभी? अरे अभी, अभी तक क्या क्या पढ़ लिया, आज क्या पढ़ा? गवर्नमेंट कंपनी चीर फाड़ कर ली पूरी, फॉरेन कंपनी, उसके बाद सेक्शन 8 कंपनी, अब क्या पढ़ रहे हैं? Dormant company. Sir dormant company का मतलब सोने के रेट सस्ते हो रहे हैं आजकल। सोने वाला सोना, सोने वाले पार्टनर मैडम, छी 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 छी, नहीं नहीं नहीं, हम आपसे बात नहीं करते, नहीं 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 नहीं, छोड़ो छोड़ो। डोरमेंट पार्टनर आ जाओ आ जाओ। डोरमेंट कंपनी, सॉरी मैं भी कहाँ पहुंच रहा हूँ। <laughs> डोरमेंट कंपनी का मतलब मैडम पढ़ा है आपने, बताइए, बोलो बोलो। ठीक ठीक बोला दीदी ने। अब सुन लो बेटा, कुछ कंपनियां ऐसी कंपनियां होती हैं जो रजिस्ट्रेशन तो करा लेती हैं। जैसे मैं हूं, मैंने आपके साथ मिलके मैंने सोचा ये सब शेयर होल्डर हैं, इनसे पैसा उठाते हैं और एजुकेशन के लिए कुछ काम करते हैं, सही है, एक नया कोचिंग खोलते हैं बढ़िया सा, इन सब के पैसों से, है ना। तो मैंने कंपनी तो बना ली, उसके बाद मैं आपको फ़ोन करता हूँ, आप फ़ोन नहीं उठाते मेरा, या आप बोलते हो सर बाद में देखेंगे, अभी तो मैं खुद पढ़ रही हूँ, मेरे पे टाइम नहीं है, आपको पैसा लगाना लगा लो, हमने तो मजाक मजाक में बोल दिया था। तो क्या हुआ, मैंने कंपनी तो बनवा ली, लेकिन मैं काम नहीं कर पा रहा। काम क्यों नहीं कर पा रहा? इन्वेस्टर दिक्कत कर रहे हैं, या पैसा नहीं आ रहा, या कुछ होल्ड लगा हुआ है मेरे काम पे, तो मैं ऑपरेशन को चालू नहीं कर पा रहा। तो इस स्टेज में मेरे को क्या करना पड़ेगा, मैं अप्लाई करूंगा एमसीए के पास कि भैया मेरे को ना डोरमेंट स्टेटस दे दो कि मैं अभी काम चालू नहीं कर पा रहा, मेरी काम में दिक्कतें आ रही हैं, या स्टे लगा हुआ है, या कुछ दिक्कतें आ रही हैं, मैं फ्यूचर में काम करूंगा, तो मैं बंद नहीं कर रहा अपनी कंपनी को, मेरे को डोरमेंट का स्टेटस दे दो। डन। तो मैं अप्लाई करके डोरमेंट का स्टेटस ले लूंगा। तो ये कंपनियां ऐसी कंपनियां होती हैं जिसमें सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं होती लास्ट दो सालों में, है ना, लास्ट दो सालों में सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं होती, तो वो अप्लाई कर सकती है डोरमेंट के स्टेटस के लिए। और कई बार गवर्नमेंट या एमसीए खुद ही उनको गवर्नमेंट डोरमेंट के स्टेटस में डाल देता है। समझ में आया? तो डोरमेंट कंपनियां ऐसी हैं जो चालू तो हो गई, रजिस्टर तो हो गई, लेकिन अभी उसमें ऑपरेशंस स्टार्ट नहीं हुए हैं, वो अभी बंद पड़ी है कह सकते हैं, और नॉर्मल जो चीजें हैं बस वो चल रही हैं। सफाई वाला आता है, सफाई होती है, गेट खुलता है, चौकीदार बैठता है, चाय पीते हैं, आ जाते हैं। ये क्या है? क्या ये सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन है? क्या इससे धंधा चल रहा है? नहीं। तो ये कैसी ट्रांजैक्शन है? नॉर्मल ट्रांजैक्शन है। डन। सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है। सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन क्या होगी? सेल होगी, परचेज होगी, लोन लेना होगा, लोन देना होगा, ऑपरेशंस करना होगा, प्रोडक्शन होगा। समझ में आ रहा है? तो वो सब चीजें उसमें नहीं हो रही है, लेकिन नॉर्मल चीजें हो रही हैं बस। तो उसमें हम डोरमेंट का स्टेटस ले लेते हैं। अब बुक से पढ़ लेते हैं, आइए। समझ में आया?
आइए, कह रहा है where a company is formed and registered under this act for a future project और to hold an asset और intellectual property and has no significant accounting transaction, has no, ये वर्ड जरूर लिखना है बेटा, की वर्ड है अगर ये चीज पूछी जाएगी आपसे तो, significant accounting transaction, such a company और an inactive company may make an application to the registrar in such a manner as may be prescribed for obtaining the status of dormant company. क्या यही बात करी हमने? आ रहा है समझ में? आइए, तो कह रहा है significant accounting transaction means any transaction other than, लिखा है ध्यान से पढ़ लेना, एनी ट्रांजैक्शन अदर देन, देखिएगा, payment of fees by a company to the registrar. कह रहा है भैया ये सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, क्योंकि कंपनी खोलोगे तो रजिस्ट्रार को तो फीस एनुअली आपको देनी पड़ेगी, जो एनुअल फाइलिंग वगैरह होती है उसकी जो पेमेंट होगी, जो आपके रेजोल्यूशन वगैरह बनेंगे उनकी जो फाइलिंग होगी, वो फीस तो आपको देनी पड़ेगी, चाहे आपकी कंपनी चालू रहे चाहे आपकी कंपनी बंद रहे। समझ में आ रहा है? तो ये सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है। कह रहा है payment made by it to fulfil the requirement of this act और एनी अदर लॉ। कह रहा है कि अगर किसी लॉ की कंप्लायंस करने के लिए आपको कुछ पेमेंट्स करनी पड़ रही है, जैसे हाउस टैक्स देना पड़ता है, आपने कोई ऑफिस तो लिया होगा, कंपनी खोली होगी तो, तो उस जगह का हाउस टैक्स जा रहा होगा, प्रॉपर्टी टैक्स जा रहा होगा, वो आपको पे करना पड़ेगा, तो वो भी सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है, वो तो फिक्स बर्डन है जो गवर्नमेंट को आपको पे ऑफ करने ही है। समझ में आ रहा है? आगे आइए, कह रहा है allotment of share to fulfil the requirement of this act. अगर आपको अलॉटमेंट करना पड़ा, अलॉटमेंट करना पड़ता है साठ दिनों के अंदर अंदर, आपने पढ़ा होगा, वरना पैसे वापस करने पड़ते हैं, फ्यूचर में पढ़ाऊंगा आपको अगर नहीं पढ़ा है तो, कुछ कुछ याद है, एप्लीकेशन मनी मंगाते हैं फिर अलॉटमेंट करना होता है, थ्योरी में पढ़ा होगा ट्वेल्थ की बदतमीजो, शक की निगाहों से मत देखो, पढ़ा था या नहीं पढ़ा था? पेमेंट ऑफ, सुनिएगा, तो अलॉटमेंट ऑफ शेयर की रिक्वायरमेंट अगर फुलफिल करिए तो उसको भी सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन बोलेंगे, बोलेंगे तो बोलो ना, नहीं बोलेंगे, मैं जानबूझ के गलत बोल रहा हूं, आप जगते ही नहीं हो। अगर हमने पेमेंट करी है अलॉटमेंट की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए कोई, तो क्या उसको सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन बोलेंगे? नहीं बोलेंगे। क्यों सर? यहां पे अदर देन लिखा हुआ है, ठीक है। आगे आइए, कह रहा है payment for maintenance of its office and records. तो वहां पे रामू काका आते हैं, वो मेंटेन करते हैं ऑफिस को, अपना सफाई वफाई करके चाय वाय पी के चले जाते हैं। तो ये सब ट्रांजैक्शन सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन नहीं है। अगर ऐसे आपका धंधा चल रहा है तो क्या ही धंधा चल रहा है, इसका मतलब धंधा बंद है, तो आप कैसा स्टेटस ले लोगे? डोरमेंट का स्टेटस ले लोगे। आ रहा है या नहीं आ रहा? आ रहा है, चल सकते हैं, आइए आगे।
अब दो ये छोटी छोटी कंपनियां हैं, इनको बस यहां से रीड करना है। बेटा निधि कंपनी, निधि कंपनी बोले तो किसी ने सुना है वर्ड निधि दीदी की कंपनी? आपने कमेटी का नाम सुना है? कमेटी वगैरह का नाम सुना है? पापा वगैरह, आपकी मम्मी वगैरह कहीं कहीं पैसे वैसे जमा करती होंगी, कमेटी डालती होंगी। एक साथ कुछ मेंबर मिल जाते हैं, वो एक अमाउंट डिसाइड कर लेते हैं कि सब लोग हर महीने इतना इतना कंट्रीब्यूट करेंगे और पर्ची बनाएंगे, पर्ची उछालेंगे, जिसका नाम खुलेगा उसे पैसा मिल जाएगा। हर बार लेकिन सेम नाम नहीं होगा, जिसको एक बार मिल गया उसका नाम कट जाएगा पर्ची में से। समझ में आया आपको क्या होता है ये? ये कमेटी का सिस्टम होता है, एक पैसा जोड़ने का एक सिस्टम है। डन, कि सब लोग कंट्रीब्यूट करते हैं, पहले पैसा जिसको मिलेगा जिसका ड्रॉ खुलेगा। समझ में आ रहा है? तो इस तरह के पैसे जोड़ने के काम बेटा चलते थे। तो Company Act ने भी इसको क्या करा, फॉर्मलाइज कर दिया और उन्होंने बोला अगर आपको इस तरह का मेंबर के लिए पैसा जोड़ना है, आपको मेंबर के लिए पैसा जोड़ना है, आपको ऐसी कंपनी बनानी है जिसमें आप कंट्रीब्यूशन लेते हो मेंबर से और मेंबर के पैसे पे ही मेंबर को ब्याज वगैरह देते हो या किसी को लोन वगैरह देते हो, तो आप ये काम कर सकते हो। कैसी कंपनी खोल के? निधि कंपनी खोल के। इस कंपनी को निधि नाम दिया कि आप इसमें सेविंग करोगे। तो लेडीज ऐसी सेविंग करती थी, इसलिए एक लेडीज का नाम लेके इसको नाम देके कैटेगराइज करा है निधि कंपनी में। पढ़ के देखिए एक बार, पढ़ा है दीदी आपने ये section 406, a company which has been incorporated as Nidhi with the object of cultivating the habit of thrift यानी cost cutting and saving amongst its member. क्या कर रहे हैं ये? ऑब्जेक्ट को मोटिवेट कर रहे हैं पैसा जोड़ने के, कि भैया इससे आपका क्या होगा, हर महीने मैं आपका ही बोल दूं ना, आप सबकी कल से एक कमेटी चालू कर रहा हूं मैं, और आप कल लाके मेरे को यहाँ पे हर महीने पैसा दोगे, दस दस हजार मैं हर मेंबर से लूंगा हर महीने, और हम सबका नाम लिख के पर्ची उछालेंगे, जिसकी पर्ची खुलेगी उसको जितना जोड़ के पैसा आएगा उस मंथ का मिल जाएगा, पहले मंथ का। तो पैसा जनरेट हुआ ना, किसी की नीड फुलफिल हो जाएगी और उसको ब्याज भी नहीं देना पड़ रहा। समझ में आ रहा है आपको? अगर आप वैसे पैसा उठाओ कहीं से आपको ब्याज देना पड़ेगा, आप बैंक तक चले जाओ आपको ब्याज देना पड़ेगा, लेकिन ऐसे सिस्टम अगर मैंने बना दिया पैसा भी उग जाएगा, ब्याज भी नहीं देना पड़ेगा। आ रहा है? तो ये इस चीज को प्रमोट करने के लिए बेटा हमने एक कंपनी का फीचर बनाया, निधि कंपनी, जिसमें आप क्या करोगे, कह रहा है receiving the deposit from and lending to its member only for their mutual benefit and which comply with such rules as may be prescribed by the central government for the regulation of such class of company. तो इसमें बस सेविंग के ऑब्जेक्टिव को मोटिवेट करने के लिए इस तरह की कंपनी को खोलने का हमें एक फैसिलिटी दी हुई है Company Act ने कि आप इस तरह की कंपनी खोल के पैसा जोड़ सकते हैं, जिसमें आप मेंबर्स के लिए ही काम करेंगे, मेंबर पैसा जोड़ेंगे और उन्हीं मेंबर को लोन मिलेगा, जैसे सोसाइटी वगैरह भी काम करती हैं। समझ में आ रहा है? चल सकते हैं। आइए नेक्स्ट आ रहा है बेटा पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। ये क्या होती है बेटा? पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ये क्या होती है बेटा? ऐसे इंस्टीट्यूशन जिसको बेटा फाइनेंस करने के लिए रखा गया है कि वो कंपनी को फाइनेंस देगी। डन। आइए, कह रहा है section 2 clause 72 following institution are to be regarded as public financial institution. कह रहा है जैसे कि life insurance corporation of India establish under the LIC act 1956। तो एलआईसी को क्या बोल दिया हमने? पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन। गवर्नमेंट ने ये कंपनियां बनाई और बोला कि ये लोगों को पैसा देंगी, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट प्लान इसमें लाए जाएंगे जिसको लोग ऑप्ट करेंगे और इससे सेविंग होगी और लोगों को फाइनेंस की फैसिलिटी मिलेगी। तो ये उस तरह की कंपनियां हैं जिसको बेटा स्पेशल एक्ट से ही बोल दिया कि ये पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। और आप कोई कंपनी भी खोल सकते हो पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बना के, लेकिन आपको Company Act के साथ साथ रिजर्व बैंक से भी लाइसेंस लेना होता है, वहां पे भी रजिस्ट्रेशन कराना होता है। पढ़े आइए, कह रहा है the infrastructure development finance company limited, कह रहा है specified company refer to in the unit trust of India transfer of undertaking and the repeal act. इस एक्ट के तहत अगर यूटीआई के अंदर कोई कंपनी बनाई है तो, है ना, refer to in UTI, UTI बोला जाता है यूनिट ट्रस्ट ऑफ इंडिया को, जहां पे बेटा बहुत सारे फंड को मैनेज करा जाता है। गवर्नमेंट बहुत सारे फंड को यूटीआई के अंदर मैनेज करती है। एक ट्रस्ट बनाया हुआ है जिसको क्या बोलते हैं? Unit trust of India. आइए, कह रहा है institution notified by the central government under section 4A2 of the Company Act 1956, so repealed under section 465 of this act and such other institution as may be notified by the central government in consultation with the Reserve Bank of India. सही है। तो पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन बेटा गिनी चुनी है और आप as a public financial institution काम कर सकते हैं, लेकिन वहां पे कुछ एंटिटी ऐसी है जिनको गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है और अगर आप ऐसे करोगे काम तो आपको आरबीआई से लाइसेंस लेना पड़ेगा। आरबीआई से कंसल्ट करके सेंट्रल गवर्नमेंट नोटिफाई करेगी कि ये ये कंपनी पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। समझ में आ रहा है? अभी के लिए आप एग्जाम्पल के लिए क्या याद रखोगे बेटा? एलआईसी और बोलो बोलो आईडीएफसी। क्या है? Infrastructure development financial company. अगर आप नेट पे सर्च करोगे पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, बहुत सारी लिस्ट आ जाएगी, तो आप वो एग्जाम्पल भी वहां पे लिख सकते हो। समझ में आया? चल सकते हैं। बोलिए बोलिए, अरे बोलिए। अब प्रमोटर की डेफिनेशन है, ये पढ़ाऊंगा बाद में, है ना। आगे चले। अब ऊपर आना जरा, मैंने कौन सी टाइप की कंपनी छोड़ दी? लिस्टेड छोड़ दी, अभी एसोसिएट छोड़ दी, सब्सिडरी छोड़ दी, होल्डिंग छोड़ दी। पढ़े आप, आइए।
सुनना, होल्डिंग और सब्सिडरी, इन दोनों को एक दूसरे के रिलेशन में पढ़ना है हमने, सही है। होल्डिंग कौन है बेटा? किसका, किसका पापा? किसने बोला पापा? सुनना बेटा, सब्सिडरी का पापा है, है ना। और सब्सिडरी कौन है बेटा? क्लियर है? आ जाओ, सुनना, पहले होल्डिंग कंपनी पढ़ा दूं, पापा को पढ़ते हैं, देखिएगा। कह रहा है सेक्शन 2 क्लॉज 46 कहता है ए कंपनी, ये अलग है बेटा, 46 है वो, है ना। क्लॉज किसमें है ये? 46 में। किसकी डेफिनेशन? होल्डिंग कंपनी की। ध्यान लगा लेना, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। अब जो तीन चीजें हम पढ़ेंगे, होल्डिंग, सब्सिडरी, एसोसिएट और लिस्टेड कंपनी, ये चारों जो पॉइंट है बहुत इंपॉर्टेंट है। चलें, तैयार हो? एक शिप ले लूं मैं, आइए। होल्डिंग कंपनी का मतलब कहां पे लिखा हुआ है? क्लॉज, सारी डेफिनेशन 2 में ही होती है, क्लॉज पूछ रहा हूं इसलिए, क्लॉज 46। आइए, कह रहे हैं एक company is a holding company in relation to one और more other company means a company of which such company are the subsidiary company. यानी कह रहा है पापा वो हैं जो अपने बच्चों के रिलेशन में पापा कहलाते हैं, यही लिखा है भाई। कह रहा है पापा वो हैं जो अपने बच्चों के रिलेशन में पापा कहलाते हैं, है ना। क्यों कृष्णा, कोई पापा कब कहलाता है? प्रोसेस पे मत जाना। कब कहलाता है? जब उसके बच्चे होते हैं। तो कब होल्डिंग कब कहलाएगा? जिसकी कोई ना कोई सब्सिडरी होगी। समझ में आ रहा है? आइए देखिए, कह रहा है a company is a holding company in relation to one और मोर। कह रहा है एक या एक से ज्यादा की भी हो सकती है, तो पापा भी हो सकते हैं ना, एक या एक से ज्यादा के आपके भाई बहन होंगे यार। नहीं, नहीं हो सकते, हम होने नहीं देंगे। आ जाओ, एक या एक से ज्यादा के भी हो सकते हैं। मतलब होल्डिंग कंपनी एक या एक से ज्यादा की भी हो सकती है कि उसकी सब्सिडरियां ज्यादा हो और वो एक या एक से ज्यादा कंपनियों की होल्डिंग हो। समझ में आ रहा है? आइए, means a company of which such company are the subsidiary company. यानी इस डेफिनेशन में कुछ नहीं लिखा, इस डेफिनेशन में सिर्फ इतना लिखा है कि आप होल्डिंग उसके हो जो आपकी सब्सिडरी है, है ना। सबको यही समझ में आ रहा है या कुछ लड़ाई है इसमें? सबको यही बात समझ में आ रही है ना? आगे चलें। यानी मसाला कहां पे लिखा हुआ है? सब्सिडरी में। जो बेस है सारा वो कहां लिखा हुआ है? सब्सिडरी की डेफिनेशन में। अब सब्सिडरी की डेफिनेशन हमें ध्यान से पढ़नी है। दीदी फोन छिन जाएगा आपका और कभी नहीं मिलेगा।
मेरी जान पहचान है, भेज दूंगा मैं, आ जाओ। हाँ यही तो सीए इसलिए ही तो बनाऊं मैं, स्नैचिंग करा के उनका आईएमईआई नंबर कैसे हटाते हैं, यही तो सीखा है सीए में मैंने, सीए में यही तो सीखा है मैंने। हो सकता है, हो सकता है फ्यूचर में करना पड़ जाए, आप जैसे बच्चे मिलेंगे तो। आ जाओ। सब्सिडरी कंपनी, ध्यान से प्लीज, अगर खेल करोगे मेरे को भी पढ़ने में पढ़ाने में मजा नहीं आएगा, और टॉपिक ऐसा है अगर ध्यान नहीं लगाओगे कुछ नहीं समझ में आएगा आपको। पढ़े आइए, कह रहा है डिफाइंस, कौन डिफाइन कर रहा है? 87 है ना। आइए, कह रहा है subsidiary company in relation to any other company that is to say holding company. कह रहा है इसको किस रिलेशन में पढ़ना है, बच्चे को किस रिलेशन में पढ़ना है, पापा के रिलेशन में। तो कह रहा है subsidiary company in relation to other company means a company in which the holding company control the composition of board of director. जैसे पापा कंट्रोल कर रहे हैं आपको, है ना। होल्डिंग कंपनी क्या कर रही हो बेटा, दो चीजें कर रही हो, या पहली चीज कंट्रोल कर रही हो क्या, कंपोजिशन किसकी, बीओडी की, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की। समझ में आया? और कह रहा है एक्सरसाइज और control more than one half of the total share capital either at itself own और together with one और मोर ऑफ इट्स सब्सिडरी। समझ में आया? कह रहा है या तो कंट्रोल कर रही हो होल्डिंग कंपनी किसका, composition of board of director का, या वो होल्ड कर रही हो हमारे अंदर 50% से ज्यादा, जिसको वन हाफ भी बोल सकते हो आप। कितने से ज्यादा होल्ड कर रही हो, बोलो बोलो। हाँ सुनिएगा, मोर देन लिखा है, मोर देन लिखा है, यानी 50.01%। समझ में आया? 50 पे नहीं होगी, मोर देन है, मोर देन वन हाफ है। आ रहा है समझ में आपको? मोर देन एग्जैक्ट 50 होगा तो नहीं बनेगी। समझ में आ रहा है? अब सुनना, उसने बोला है एग्जाम्पल ले लेना, मान लो ये होल्डिंग है और ये सब्सिडरी है, इसने इसमें अगर 50 से ज्यादा की क्या कर रखी है, होल्ड कर रखी है पेड अप शेयर कैपिटल, है ना, तो ये होल्डिंग हो जाएगी, ये पापा बन जाएगी और ये बेटा बन जाएगी। पापा बेटा बोले तो होल्डिंग एंड सब्सी। समझ में आ रहा है? अब उसने बोला या तो आप अकेले कर लो 50% या आपकी कोई सब्सिडरी है, आप एचओ होल्डिंग और आपकी कोई सब्सी है और आप एक और सब्सी बनाना चाहते हो, तो आप यहां से लगा लो 45%, 40% और यहां से लगवा दो 11%।
तब भी आप उसके होल्डिंग कहलाओगे। समझ में आया? तब भी आप उसके होल्डिंग कहलाओगे। सौतेला बाप वाला सीन नहीं है यहाँ पे, ये मत सोचना सौतेला। समझ में आ रहा है आपको? सौतेला वाला सीन नहीं है, होल्डिंग ही कहलाओगे आप, ठीक है। और भैया ये भी होल्डिंग कहलाएगी, ये भी होल्डिंग कहलाएगी, क्लियर है? क्योंकि ऑल टुगेदर दोनों मिलके कितना होल्ड कर रहे हैं? फिफ्टी परसेंट से ज्यादा। समझ में आ रहा है? पक्का? चलें आगे। अब बताइए सब्सिडरी कंपनी का मतलब क्या है? कोई ऐसी कंपनी जिसमें कोई दूसरी कंपनी होल्ड कर रही हो पचास परसेंट से ज्यादा, या तो अकेले या किसी के साथ मिलके, अपनी सब्सिडरी के साथ मिलके। समझ में आया? पहला तो ये, या कंट्रोल कर रही हो composition of board of director को, या कंट्रोल कर रही हो composition of board of director को। अब ये दो चीजें आपको समझनी है कि control of composition of board of director का मतलब क्या है और होल्ड करने का क्या मतलब है, ये मैंने समझा ही दिया। चलें आगे, आइए। क्या दीदी एग्जाम्पल? बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। रिलायंस की जितनी भी कंपनियां हैं, छोटी छोटी कंपनियां हैं अंदर, हाँ बहुत सारी कंपनियां हैं। टाटा की इतनी सारी कंपनियां होंगी, टाटा का ग्रुप पूरा होल्डिंग सब्सिडरी के उसमें बना हुआ होगा। जैसे टाटा पावर है, टाटा कंज्यूमेबल है, टाटा मोटर्स है, इनका जो स्ट्रक्चर होगा, एक मेन कंपनी होगी, उसमें से ही बाकी कंपनियां बनती होंगी। सही है, सब ऐसे ही स्ट्रक्चर बना के काम करते हैं। फिर मैडम फोन चला रहे हो आप, अगर आपको ऐसा लगता है ज़्यादा पढ़ लिए हो तो आना नहीं चाहिए था, और अगर बैठे हो तो पढ़ना चाहिए। चलें, गुस्से में फेंक दिया इसने ना, कह रही फेंक ही दो इसको, सर बार बार बोल रहे हैं। मजा नहीं आ रहा क्या पढ़ने में? नहीं। होल्डिंग सब्सिडरी ये सब पढ़ा के फिर ब्रेक, सही है। अभी तो तार जुड़े हुए हैं ऐसा लग रहा है मेरे को, समझ में आ रहा है मतलब। चले आइए, क्या बोला मैंने सब्सिडरी पढ़ाते वक्त? प्लीज क्या बोला मैंने सब्सिडरी पढ़ाते वक्त बताइए। सब्सिडरी कंपनी को आपको रिलेशन में पढ़ना है होल्डिंग कंपनी के, और ऐसी कंपनी को हम सब्सिडरी कंपनी बोलेंगे जो दूसरी कंपनी से कंट्रोल करवा रही हो अपने composition of board of director को, या कोई दूसरी कंपनी ने होल्ड कर रखा हो उसमें फिफ्टी परसेंट या उससे ज्यादा, या तो अकेले या किसी के साथ मिलके। क्लियर है? क्लियर है? आगे आइए। अब composition of board of director control में है या नहीं है ये कैसे पता चलेगा श्रीवास्तवा मैडम? बताइए, बताइए, बताइए। ऊपर ऊपर क्यों, पास की नजर कमजोर है क्या? छत पे जाके बुक नीचे रख के बताओ मैडम। सुनिएगा, यहाँ पे वर्ड लिखा है, ध्यान बेटा, लॉ को हमेशा बारीकी से पढ़ना होता है ना, इसलिए लॉ और लिटरेचर में फर्क है। आप कोई लिटरेचर पढ़ रहे होगे, पढ़ते जाओगे, कहानी समझ में आ जाएगी, है ना। कौवा आया, बैठा, उसने दाने डाले, पानी ऊपर आया, पानी पानी ऊपर आया, पानी पिया, उड़ गया, है ना। कंट्रोल कैसे पता चलेगा, यही तो खेला है। हाँ दीदी सही पढ़ के आई है ना, पढ़ के बोल लिया। सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आइए यहाँ पे लिखा हुआ है, सुनिएगा ध्यान से। अब हम बात क्या कर रहे हैं, हमें दो चीजें तो पता चल गई कि सब्सिडी कब बनती है, या तो सामने वाली कंपनी ने कंट्रोल कर रखा हो उसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, या होल्ड कर रखा हो 50% या उससे ज्यादा। लेकिन कंट्रोल कैसे स्टैब्लिश होगा, बात ये चल रही है। बात क्या चल रही है, आ रहा है समझ में? हाँ, या आता माजी सटकली, समझ में आ रहा है ना? आइए, कह रहा है एक company shall be deemed to be a subsidiary company of the holding company even if the control referred to in sub clause 1 sub clause 2 of the other subsidiary company of the holding company, है ना। एंड कह रहा है the composition of board of director shall be deemed to be the control by the other company if the other company by exercise some power exercisable by at by it at discretion can be appoint, remove all or a majority of director. अगर सामने वाली कंपनी के पास इतना कंट्रोल है बेटा, सामने वाली कंपनी के पास इतना कंट्रोल है कि वो आपके डायरेक्टर्स को, मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकते हैं या रिमूव कर सकते हैं, तो ये माना जाएगा कि उनके पास कंट्रोल है आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का। समझ में आ रहा है? आप रिलायंस ग्रुप की बात सोच लो ना, अब अ-, अगर अंबानी जी चाहें तो किसी भी कंपनी में से किसी भी डायरेक्टर को क्या हटा सकते हैं? आराम से हटा सकते हैं, आराम से हटा सकते हैं। क्यों? सारा कंट्रोल किसका होगा आप बताओ? रिलायंस में मुकेश अंबानी जी का होगा ना। जियो की बात कर लेता हूं मैं, मान लो जियो की बहुत सारी सब्सिडरी बना रखी है, उसमें अलग-अलग डायरेक्टर अपॉइंटेड हैं, अगर वो चाहें तो हटा सकते हैं या नहीं हटा सकते हैं? आराम से हटा सकते हैं। तो उन्होंने कंट्रोल अपने पास रखा होगा, तो कंट्रोल अगर अपने पास रखा है तो सामने वाली कंपनी क्या हो जाएगी? अपने आप सब्सिडरी हो जाएगी। आ रहा है या नहीं आ रहा समझ में? दोबारा पढ़ दूं, आइए। कह रहा है the composition of company board of directors shall be deemed to be control, यानी ये माना जाएगा कि ये कंट्रोल करी जा रही है कंपोजिशन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की, कब? बाय द अदर कंपनी, कब? If that other company exercise of some power exercisable by it, अपने डिस्क्रिप्शन पे वो या तो अपॉइंट कर सकती है, रिमूव कर सकती है, या तो ऑल को या मेजॉरिटी ऑफ डायरेक्टर्स को आपकी कंपनी के। तो आपकी कंपनी सामने वाली कंपनी की क्या मानी जाएगी? सब्सिडरी मानी जाएगी। समझ में आया? कंट्रोल कैसे स्टैब्लिश होगा?
अगर आपके डायरेक्टर को सामने वाली कंपनी रिमूव कर सकती है या रिमूव कर सकती है या अपॉइंट कर सकती है, क्या सर सारे डायरेक्टर को? नहीं, मेजोरिटी को भी कर सकती है, तब भी काम चल जाएगा, क्योंकि ज्यादा मेजर डिसीजन मेजोरिटी ही लेती है बेटा कंपनी में। समझ में आ रहा है? मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर को भी अगर सामने वाली कंपनी हटा सकती है या रिमूव कर सकती है या अपॉइंट कर सकती है, तो उस केस में ये बोला जाएगा कि सामने वाली कंपनी के पास आपका कंट्रोल है। सही है? तो वो आपकी क्या बन जाएगी? सब्सी बन जाएगी, बच्चा बन जाएगा आपका। सही है? आ रहा है या नहीं आ रहा? तो वो बड़ी कंपनी का बेटा माना जाएगा, बड़ी कंपनी पापा मानी जाएगी, है ना? अब मेरे को बताइए, क्या हम, क्या ये जो 50% की लिमिट है जिसमें हम पेड अप शेयर कैपिटल की लिमिट देख रहे हैं, क्या यहाँ पे बस अकेले देखा जाएगा या ऑल टुगेदर भी देख सकते हैं? ऑल टुगेदर भी देख सकते हैं। अगर दूसरी कंपनी ने कोई सब्सिडरी कंपनी खोली हुई है, उसके साथ मिलके भी अगर किसी तीसरी कंपनी में पैसा लगाया है तो वो भी उसकी सब्सिडरी मानी जाएगी। क्लियर है? चल सकते हैं। बोलिए बोलिए, समझ में आया? अरे बोलो, समझ में आया? आगे चले, एसोसिएट कंपनी पे चले। आइए, एसोसिएट कंपनी कौन है बेटा? ये है बेटा भाई। ये कौन है? भाई, है ना? या दीदी बोल लो इसको। सही है? सुनिएगा, एक बार पढ़ते हैं फिर समझ में आ जाएगा आपको। प्लीज एसोसिएट कंपनी आइए। कहां लिखा है बेटा? क्लॉज 6 में कह रहा है in relation to another company means a company in which that other company has the significant influence but which is not a subsidiary company of the company having such influence and includes a joint venture company. Madam associate company बताइए, श्रीवास्तवा मैडम। क्या करते हो? 20% से ज्यादा पावर होल्ड करते हो। पावर बोले तो शेयर कैपिटल, है ना? यानी इसमें बेटा एक कीवर्ड है, ये आपको जरूर लिखना है, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है आपका। आपका क्या है? दूसरी कंपनी में सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है, ठीक है? तो वो आपकी क्या हो जाएगी? एसोसिएट हो जाएगी। यानी आप एक दूसरे को क्या हो जाओगे? भाई हो जाओगे। वो आपके लिए एसोसिएट, आप उसके लिए एसोसिएट। समझ में आ रहा है? तो भाई आपस में भाई भाई होते हैं ना, मैं भी उसका भाई हूं, वो भी मेरा भाई है। समझ में आ रहा है? हाँ, पापा बेटा में ऐसा नहीं होता, मैं भी बैठ, मैं, मैं भी उनका बेटा, वो भी बेटा, ऐसा नहीं होता। उसमें क्या होता है, वो पापा मैं बेटा, तो होल्डिंग सब्सिडरी वो रिलेशन है। समझ में आ रहा है? एसोसिएट कैसा है? भाई भाई का, वो भी मेरे लिए एसोसिएट, मैं भी उसके लिए एसोसिएट। कैसे? अगर उसका मेरे अंदर क्या हो गया, बोलो बोलो, सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। अब सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का मतलब क्या होता है वो हम नीचे पढ़ेंगे, ठीक है। समझ में आया इतना? देखो दोबारा पढ़ रहा हूं ध्यान से। कह रहा है associate company in relation to other company means a company in which that other company has a significant influence but which is not a subsidiary company of the company or having such influence or include a joint venture. तो कह रहा है जॉइंट वेंचर कंपनी भी एसोसिएट की डेफिनेशन में आते हैं, अलग से इंक्लूड करा हुआ है। जॉइंट वेंचर का मतलब क्या होता है पता है आपको? सिचुएशनशिप का मतलब क्या होता है? अब नए नए कंसेप्ट आ रहे हैं ना, इसलिए मैं पूछ रहा हूं। अच्छा, फ्रेंड विद बेनिफिट क्या होता है? नो फ्रेंड, तो मतलब ये होता क्या, कंसेप्ट क्या है, मतलब समझ नहीं आता मेरे को। तुम्हारा होके भी तुम्हारा है, तो हमारा है या नहीं है? होके भी नहीं है, है या नहीं है? मतलब, मतलब का यार बोल दूं, मतलब का यार हो गया ना ये तो यार, मतलब का यार हो गया ये तो, कोई कमिटमेंट नहीं है। गलत गलत टॉपिक छेड़ रहा हूं क्या मैं? बताओ, मैं जॉइंट वेंचर पढ़ा रहा हूं आपको। जॉइंट वेंचर कंपनी सुनिएगा, जॉइंट वेंचर कंपनी भी बिल्कुल मतलब का यार की तरह है। क्या होता है बेटा, कई बार कुछ बड़े काम होते हैं हम अकेले नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं किसी दूसरी कंपनी के साथ टाई अप कर लेते हैं और जॉइंट वेंचर में आ जाते हैं। समझ में आ रहा है? तो हम जॉइंट वेंचर में आ जाते हैं, प्रॉपर एग्रीमेंट होता है और उस एग्रीमेंट के तहत दोनों मिलके काम करते हैं। उस एग्रीमेंट के तहत दोनों मिलके काम करते हैं और जितना भी पैसा उससे कमाते हैं हम आपस में बांट लेते हैं और फिर अलग-अलग हो जाते हैं, फिर अलग-अलग हो जाते हैं। समझ में आया? तो ये जॉइंट वेंचर का कंसेप्ट है। क्लियर है? तो जॉइंट वेंचर को भी बेटा एसोसिएट कंपनी में शामिल कराएं। अगर मैं एक कंपनी हूं और मैं किसी के साथ जॉइंट वेंचर में आया और हम कोई प्रोजेक्ट कर रहे हैं, तो वो सामने वाली कंपनी मेरी एसोसिएट कंपनी कहलाएगी और मैं भी उसका एसोसिएट कहलाऊंगा। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? ये एसोसिएट कंपनी की डेफिनेशन में इन्होंने डाला है। क्लियर है? अच्छा, अभी तक एसोसिएट कंपनी कितना समझ में आया आपको? एसोसिएट कंपनी का मतलब है एक ऐसी कंपनी जिस, जिस कंपनी में दूसरी कंपनी का एक सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है। आइए अब सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस होता क्या है ये समझ लो। कह रहा है सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का मतलब है control of at least 20% of paid up share capital of the business decision under an agreement. तो अगर कोई भी आपका एग्रीमेंट चल रहा है आपस में, तो उसका अगर 20% टोटल शेयर कैपिटल का दूसरी कंपनी के पास राइट है तो उसको हम क्या बोल देंगे कि उसका आपकी कंपनी में सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है। मान लो कोई आप प्रोजेक्ट कर रहे हो, आपने कोचिंग का ही ले लेते हैं, हमने कोई बुक लॉन्च करनी है और हमने किसी और कंपनी के साथ टाई अप करा है, लेकिन उसने ये बोला है कि भैया 25% मैं लूंगा। उसने क्या बोला? 25% मैं लूंगा, जिस, जित, जितना भी इससे रेवेन्यू आएगा उसका 25% मैं लूंगा। तो उस केस में उसका कंट्रोल कितना है डिसीजन पे बताइए? 25%, 20% से ज़्यादा है, तो हम ये बोलेंगे उसका सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस है हमारी कंपनी में, तो वो हमारे लिए क्या हो गया? एसोसिएट, और हम भी उसके लिए क्या हो गए? एसोसिएट। आ रहा है या नहीं आ रहा? क्लियर है? तो दोनों भाई भाई हो गए। 20% से ज़्यादा उसका अगर डिसीजन में पार्ट है तो हम क्या बन जाएंगे? एक दूसरे के एसोसिएट बन जाएंगे, और उस सामने वाली कंपनी को क्या बोला जाएगा? एसोसिएट कंपनी बोला जाएगा। क्लियर है? बताइएगा। कह रहा है लेकिन टोटल शेयर कैपिटल में आप काउंट करोगे बेटा paid up equity share capital को और कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर कैपिटल को भी। डन। तो जो भी आप यहाँ पे पेड अप शेयर कैपिटल की लिमिट देख रहे हो 20% वगैरह वाली, वहां पे इक्विटी शेयर कैपिटल आपको लेना है और कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर कैपिटल लेना है। सही है? एसोसिएट समझ में आया? एसोसिएट कंपनी की डेफिनेशन में कीवर्ड क्या है? सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस। सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस का मतलब क्या है? अगर सामने वाली कंपनी के पास 20% से ज्यादा की टोटल शेयर कैपिटल का कंट्रोल है। सही है? चल सकते हैं आगे। बोलो बोलो, बस लिस्टेड कंपनी पढ़ लो, बस खत्म। अनलिस्टेड बहुत बड़ा है ना, 22 पेज का है मैडम, 22 पेज का है, देखो है ना, बेहोश हो जाएंगे हम। लिस्टेड पढ़ लो, लिस्टेड में थोड़ा सा चेंज आया है, पहले छोटी सी होती थी डेफिनेशन, पहले छोटी सी होती थी डेफिनेशन। किसने बोला? आज तो हम लंबा बैठेंगे, हम्म, अपना अपना चखना और उसका इंतजाम कर लेना। आ जाओ, लिस्टेड कंपनी, आइए क्या पढ़ रहे हैं मेरे बच्चे? लिस्टेड कंपनी। तो पहले ना इसकी डेफिनेशन बहुत छोटी सी थी, बस इतनी ही थी। इनको पता चला आप आ रहे हो तो इन्होंने इतनी बढ़ा दी। आइए पढ़ते हैं, बहुत आसान है। कह रहा है सेक्शन 2 क्लॉज 52, कह रहा है it means a company which has any of its security listed on any recognized stock exchange. तो ये ऐसी कंपनी है जिसकी कोई भी सिक्योरिटी, जिसकी एनी ऑफ इट्स सिक्योरिटी कहां पे लिस्ट हो गई है बेटा?
सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज में नहीं, रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में। कहां पे? रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में। हमारे इंडिया में दो हैं रिकॉग्नाइज, कौन कौन से? बीएसई और एनएसई, है ना, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल। आइए, कह रहा है provided that such class of company, ध्यान से प्लीज, आगे आगे का बाद में जोड़ा गया है, पहले उतनी ही थी डेफिनेशन जितनी मैंने पढ़ा दी। क्या कह रहे हो, पहले वाली बढ़िया सर छोड़ो, नहीं नहीं आ जाओ आ जाओ प्लीज। कह रहा है provided that such class of company which have listed or intended to list such class of security as may be prescribed in consultation with SEBI shall not be considered as, कह रहा है इन सबको हम लिस्टेड कंपनी नहीं बोलेंगे, हालांकि इनकी कुछ सिक्योरिटी लिस्टेड भी है। ये जो नीचे लिखी है ना, तीन पॉइंट जो भी लिखे हैं, सुनिएगा, ये जो तीन पॉइंट जो भी लिखे हैं नीचे, उसमें ये बोल रहा है, ऊपर तो बोल दिया, सुनना प्लीज ध्यान से, ऊपर बोल दिया एनी ऑफ इट्स सिक्योरिटी अगर लिस्ट हो गई तो हम उसको लिस्टेड कंपनी बोल देंगे, लेकिन नीचे बोलता है इनको हम लिस्टेड नहीं बोलेंगे, हालांकि इनकी कुछ सिक्योरिटी लिस्टेड भी है। समझ में आ रहा है? हालांकि इनकी कुछ सिक्योरिटी लिस्टेड भी है, लेकिन फिर भी हम इसको लिस्टेड नहीं बोलेंगे। देखो कहता है according to rule 2A of the company specification of definition detail rule 2014, the following class of company shall not be considered as listed company, namely, कह रहा है public company which have not listed their equity share on recognized stock exchange but have listed their non-convertible debt security। कह रहा है उसने बेटा इक्विटी शेयर तो लिस्ट नहीं कराए, लेकिन क्या लिस्ट करा लिया, बोलो बोलो, non convertible debt security listed करा, करा ली, जो कि इशू हुई थी on the private placement basis in term of SEBI issue and listing of debt security regulation 2008। ये सब आपको बाद में समझ में आएगा जब आप इंटर में आ जाओगे, अभी मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा। डन, बस आप ये इतना समझ लो कि जिसने अपनी इक्विटी शेयर लिस्ट ना करा के क्या लिस्ट करा दिया, नॉन कन्वर्टेबल डेट सिक्योरिटी जो प्राइवेट प्लेसमेंट से उठाई थी। चलें आगे, अब दूसरा बोलता है, कह रहा है और non convertible redeemable preference share issued on private placement basis in term of SEBI issue and listing of non convertible redeemable preference share regulation 2013। या फिर उसने लिस्ट करा लिए थे क्या, non convertible redeemable preference share, तो उसको भी हम लिस्टेड नहीं बोलेंगे। आइए आगे, यह कह रहा है बोथ कैटेगरी और 1 एंड 2 अबव। कह रहा है इनमें से अगर कुछ उन्होंने लिस्ट कराया है, इक्विटी शेयर लिस्ट नहीं कराया, तो हम उसको लिस्टेड कंपनी नहीं बोलेंगे। क्लियर है? बोलो।
ये नीचे क्यों ऐड करा ना, क्योंकि ऊपर बोल दिया था एनी ऑफ, समझ में आ रहा है, कुछ भी लिस्ट कर दिया लिस्टेड बोल देंगे, लेकिन नीचे इन्होंने डाला कि भैया बस इन्होंने non convertible debt security list कराई है, मेन चीज तो लिस्ट नहीं कराई, इक्विटी शेयर जिसका ट्रांसफर होगा रोज रोज खेलेंगे जिसमें, वो तो लिस्ट ही नहीं कराया, तो लिस्ट की, लिस्टेड की डेफिनेशन में क्यों डाल रहे हो इनको, तो इसलिए नीचे फिर हटाया गया। समझ में आ रहा है? नहीं, सब ऊपर से जा रहा है सर, बोलो यार, दोबारा दोबारा शुरू से सुनो, मैं दोबारा से बताता हूं। लिस्टेड कंपनी का मतलब बेटा ऐसी कंपनी है जिसकी एनी ऑफ सिक्योरिटी लिस्ट हो गई कहां पे? मेरे घर में। कहां पे? रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में, जो कि दो हैं, कौन कौन से? एनएससी बीएसई। लेकिन नीचे बोलता है, इन्होंने एक प्रोविजियो ऐड करके नीचे बोल दिया, नीचे बोल दिया, क्या बोला कि इन इन केसेस में हम इसको लिस्टेड कंपनी नहीं बोलेंगे, जहां पे उन्होंने इक्विटी शेयर लिस्ट नहीं कराया, पब्लिक कंपनी है, सुनिएगा, पब्लिक कंपनी है और इक्विटी शेयर लिस्ट नहीं कराया है किसी भी रिकॉग्नाइज स्टेज में, मगर non convertible debt security list करा दी, या फिर non convertible redeemable preference share list करा दिए, जो कि आपने प्राइवेट प्लेसमेंट के बेसिस पे उठाए थे। प्राइवेट प्लेसमेंट का मतलब होता है कि प्रोस्पेक्टस इश्यू करके नहीं उठाया, एक प्राइवेट तरीके से आपने पैसा मंगा लिया। डन, वो आप पढ़ोगे इंटर में डिटेल में। चलें आगे, आइए, या दोनों या इनमें से दोनों या इनमें से कोई भी, थोड़ा एक थोड़ा दो, समझ में आ रहा है? आगे चलिए। अब कह रहा है या आप कोई प्राइवेट कंपनी हो which have listed their non convertible debt security on a private placement basis on a recognized stock exchange in term of SEBI this this this. कह रहा है दूसरे केस में भी कि अगर आप प्राइवेट कंपनी हो और आपने क्या लिस्ट कराया हुआ है, नॉन कन्वर्टेबल डेट सिक्योरिटी, तो उस केस में आपको हम लिस्टेड नहीं बोलेंगे, क्योंकि लिस्टेड होने से बेटा बहुत सारी कंप्लायंसेज आपके ऊपर बढ़ जाएगी, जो आपके लिए एक हर्डल होगा, क्योंकि आपने इक्विटी शेयर को तो लिस्ट नहीं कराया जिस, जो फ्रीली ट्रांसफरेबल है, जिसका फायदा आपको मिलता, आपने डेट सिक्योरिटी लिस्ट कराई है, तो उस केस में हम आपको लिस्टेड की डेफिनेशन में डाल के आपके ऊपर ओवरबर्डन नहीं करना चाहते, तो इसलिए उनको हमने डेफिनेशन से आउट करा। समझ में आया? Thank God. चलो पब्लिक कंपनी आइए, public company which have not listed their equity share on a recognized stock exchange but whose equity share are listed on a stock exchange in the jurisdiction specified under this this this. सुनिएगा, अब लास्ट वाले में कह रहा है आप एक पब्लिक कंपनी हो जिसने लिस्ट नहीं कराए अपने शेयर कहां पे, लिस्ट नहीं कराए कहां पे, रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में, लेकिन आपने लिस्ट करा लिए कहीं पे जो सेक्शन तेईस ए बोलता है, सेक्शन तेईस ए बेटा बात करता है बाहर की लिस्टिंग की, इंडिया से बाहर आपने अपने शेयर को लिस्ट करा लिया, तब भी हम आपको लिस्टेड कंपनी यहाँ पे नहीं बोलेंगे। तेईस ए में ये लिखा हुआ है, समझ में आ रहा है? कह रहा है आपने किसी ऐसे ज्यूरिडिक्शन में अपने आप को लिस्ट करा लिया जो तेईस ए में लिखा हुआ है, तेईस ए में इंडिया का बाहर का ज्यूरिडिक्शन है। क्लियर है? बोलो बोलो, आ रहा है? हाँ सही पढ़ा रहा हूँ, हाँ मजा आ रहा है, तो ब्रेक नहीं चाहिए इसका मतलब। आइए आगे, अनलिस्टेड पढ़ लो यार, ये तो बहुत सिंपल है। बहन कौन है जो भाई नहीं है, भाई कौन है जो बहन नहीं है, देख लो। अनलिस्टेड कंपनी अदर देन, ऐसी डेफिनेशन होनी चाहिए सारी, मजा आ जाएगा। कह रहा है कंपनी है artificial person, separate legal entity, perpetual succession, common seal, ये कंपनी के बारे में लिखा हुआ है नॉर्मल। तो अनलिस्टेड कंपनी जो लिस्टेड नहीं है हम उसको अनलिस्टेड बोल देंगे। अब मेरे को लगता है इसके साथ सारे टाइप ऑफ कंपनी हमारे उड़ गए, खत्म हो गए, मतलब हमने उड़ा दिए। क्या बोलते हो? चलें आगे, छोड़ो ना ब्रेक ब्रेक, पांच की जगह साढ़े चार छोड़ दूंगा। चलो भैया ब्रेक, जाओ सिमरन, जी लो अपनी जिंदगी। आइए बेटा, हमने कंसेप्ट पढ़ा था किसका, क्या कंसेप्ट पढ़ा था? सेपरेट लीगल एंटिटी पढ़ा था ना। इसी के बाद एक कंसेप्ट आता है इससे ही जुड़ा हुआ, जिसको बोलते हैं बेटा लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील और कॉर्पोरेट व्हील। क्या कंसेप्ट आता है? कॉर्पोरेट व्हील और लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। तो ये तीनों चीजें ना जुड़ी हुई हैं आपस में, सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट और कॉर्पोरेट व्हील और lifting of corporate wheel. Done, ये हम तीनों एक साथ खत्म कर रहे हैं। चले आइए सुनिएगा। अब कंसेप्ट क्या है कंपनी का? हमने एक फीचर पढ़ा, बहुत बढ़िया फीचर है। क्या? बोलो बोलो, अरे बोलो ना। सेपरेट लीगल एंटिटी, जिसमें हम क्या बोलते हैं, कंपनी अलग है और कंपनी के जो ओनर है वो अलग है, कंपनी की लाइबिलिटी अलग है, कंपनी के ओनर की लाइबिलिटी अलग है और लिमिटेड है। बोलते हैं नहीं बोलते? बोलो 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 बोलो, बोलते हैं ना। तो बेटा इसी के ऊपर ना एक केस हुआ, इसी के ऊपर एक केस हुआ जिससे कुछ चीजें निकल के आई और आगे के कंसेप्ट बनाए गए जिसे कॉर्पोरेट व्हील और लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील बोला जाता है। तो उसको समझने के लिए सबसे पहले ये केस लॉ समझना जरूरी है जिसने सेपरेट लीगल एंटिटी के ऊपर जजमेंट दी। समझ में आया? तो Salomon versus Salomon and company limited का ये केस लॉ है जिसमें बेटा डिसीजंस आए थे। पहले मैं आपको केस समझा देता हूं, पढ़ते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, बहुत ईजी है, ठीक है। फिर आप बताना, आप अपने आप को ये सोचना कि मैं जज हूं। आप कौन हो? कौन हो आप? जज साहब। कौन? जज साहब। आपको फैसला सुनाना है, मैं के, केस बता रहा हूं मैं आपको। क्लियर है? चले आइए।
सैलमन एक बंदा था बेटा, ठीक है। सैलमन कौन था? एक पर्सन था, है ना। और इसके साथ सुनिएगा, कह रहा है इस ये बिजनेस चला रहा था पहले एक अपना प्रोप्राइटरशिप, इसका बिजनेस था पहले। प्रोप्राइटरशिप आप जानते हो? बोलो, प्रोप्राइटरशिप जानते हो आप क्या होता है? एक सिंगल मालिक होता है, वो सारा धंधा करता है, वहां पे अनलिमिटेड लाइबिलिटी होती है। अगर लॉस हो गया तो घर से बेच के भी क्रेडिटर्स को पैसा देना पड़ेगा। लेकिन क्या कंपनी में भी ऐसा होता है? बोलो नहीं। कंपनी में हमारी लाइबिलिटी कैसी होती है? लिमिटेड होती है। डन। सुनिएगा, तो इसने अपने बिजनेस को ना कंपनी में कन्वर्ट करा। किसमें कन्वर्ट करा? कंपनी में। यानी इसने कंपनी बनाई और कंपनी बना के कहां पे लिखूं, इसने बैलेंस शीट बना दी है ना, मतलब कंपनी में पैसा लगा दिया, सही है। देखना कंपनी में कौन कौन था बेटा, ही फॉर्म ए लिमिटेड कंपनी, जिसमें उसकी एक ये वो खुद था, एक उसकी वाइफ थी और एंड ए डॉटर, एक डॉटर थी और चार सन थे। कौन कौन था? वो खुद, उसकी एक बीबी, अरे बोलो, वो खुद, उसकी एक बीबी और उसकी एक डॉटर और चार सन, सही है। सुनिएगा, कह रहा है all of whom subscribe, please इधर, all of whom subscribe one share one pound each, है ना। सबने कितने कितने शेयर लिए हुए थे? बोलो, अरे बोलो। कह रहा है एक एक शेयर सबने लिए हुए थे। एक डॉटर ने लिया, एक बीवी ने लिया, वाइफ ने एक लिया, डॉटर ने, और चार लिए सन्स ने, ठीक है, और एक उसने खुद लिया। ये सोलोमन है, यही है। समझ में आ रहा है आपको? बोलो बोलो। कह रहा है टू दी कंपनी एंड, मैं पढ़ ही देता हूं एक बार, फिर आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। देखो, कह रहा है सोलमन, अरे भैया, कह रहा है Solomon had for some year carried a prosperous business as a leather merchant and boot manufacturer. ये एक धंधा कर रहा था लेदर का। कह रहा है ही form a limited company consist of himself, उसकी वाइफ, उसके डॉटर और चार उसके son as the share holder. उसने अपने परिवार को क्या बना दिया? शेयर होल्डर बना दिया। And all of whom subscribe one share of each pound, one share of one pound each, and the Solomon was the managing director and two of his son were the other director. उसने अपने आप को एक मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया और बाकी दो, दो को डायरेक्टर्स बना दिया, यानी तीन लोग थे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में। समझ में आया? कह रहा है सोलमन सोल्ड हिज बिजनेस, यानी जो उसकी प्रोप्राइटरशिप चल रही थी, which was perfectly solvent at the time of the company for the sum of rupees 3872। 3872 पॉन्ड का उसका धंधा था पूरा, वो उसने बेच दिया और he got the following consideration. उसके बदले उसने दस हजार सिक्योर्ड डिवेंचर ले लिए, ये तो शेयर ले लिए एक एक, टोटल सात हो गए ना, सात शेयर दस रुपए ईच, सत्तर का मान लो, वो एक अलग बात है, कैपिटल ले ली, ठीक है। कह रहा है दस हजार के उसने डिवेंचर ले लिए, ठीक है, ये क्या लिए उसने दस हजार के डिवेंचर, और बीस हजार fully paid up share one each, बीस हजार के फुल्ली पेड अप शेयर ले लिए वन ईच, सही है, आपस में बांट लिए, एटलीस्ट एक एक तो सबको दिया ही, बीस हजार के टोटल शेयर आ गए, ठीक है, तीस हजार का माल आ गया। और कह रहा है इतना उसने कैश ले लिया, सही है, इतना उसने कैश ले लिया, तो टोटल तीस हजार का धंधा हो गया यहाँ पे, और तीस हजार की यहाँ पे एसेट भी होगी। क्लियर है ये? बोलो क्लियर है? क्लियर है, सही है। अब सुनना, इससे इन्होंने धंधा करा होगा फ्यूचर में, धीरे धीरे जो प्रॉफिट होगा वहां रिजर्व एंड सरप्लस में आता जा रहा होगा, डन। और डेटर क्रेडिटर बढ़ रहे होंगे धीरे धीरे, जब धंधा करते हैं तो डेटर होते हैं, सेल करते हैं तो डेटर बढ़ जाते हैं, परचेस करते हैं अगर क्रेडिट में तो क्रेडिटर बढ़ जाएंगे, है ना। आगे देखो क्या हुआ, कह रहा है the company, the company so on ran into the difficulties and the debenture holder appointed a receiver and the, कह रहा है ten thousand, ten thousand secured debenture and the eight thousand owing to the unsecured trade creditor. क्या क्या बीच की लाइन छोड़ दी क्या? कह रहा है देखो, the company went into liquidation, the total asset of the company amounted to rupees इतना। टोटल असेट कितने की थी जब वो लिक्विडेशन में गई? नीचे लिख रहा हूं मैं, ऊपर जगह नहीं है। कितने की? सिक्स जीरो फाइव जीरो, ठीक है, इतने की एसेट बची है जब वो लिक्विडेशन में गई है, क्योंकि लॉस में धंधा चलता रहा तो एसेट धीरे धीरे कम हो गई। डन। कह रहा है इट्स लाइबिलिटी वर दस हजार की लाइबिलिटी थी किसकी? डिवेंचर की, और आठ हजार की लाइबिलिटी किसकी थी बेटा? क्रेडिटर्स की, सही है। जब लिक्विडेशन में गई है, ये नीचे वाला सिनारियो है, सही है। The unsecured trade creditor claim the whole of the company's asset. अब क्रेडिटर कह रहे हैं कि पहले हमें पैसा दो, एसेट इतनी है, पैसा तो इतना ही मिलेगा, पैसा कितना मिलेगा बताओ, पैसा कितना मिलेगा बताओ? काट दिया मैंने, मैं हाईलाइट कर रहा था। कितना मिलेगा पैसा बच्चों? टोटल पैसा तो इतना ही है ना, एसेट इतनी है तो इसका मतलब पैसा तो इतना ही है, तो पैसा इतना ही है। अब या तो वो क्रेडिटर ले लें या वो डिवेंचर होल्डर ले लें, पहले बताओ किसका राइट है।
अनसिक्योर्ड क्रेडिटर है, पहले डिबेंचर होल्डर का राइट होगा, सही है। देखो अब सुनना, ये क्रेडिटर बोल रहे हैं, कह रहा है unsecured creditor was a mere agent of the Solomon, यहां से पढ़ो यार, कह रहा है the unsecured trade creditor claim the whole of the company asset which कितना है 6050, और वो कह रहे हैं on the ground that the company was a mere agent of the Solomon and thus they are they were entitled for the payment of their debt in the priority to the debentures. The सुनिएगा, क्रेडिटर्स का कहना यह है कि ये जो डिवेंचर है 10,000 के, ये तो सोलोमन ने ही लिया, सोलोमन ने ही लिए थे ना ऊपर देखो यहाँ पे डिवेंचर 10,000 के ये वाले, डन, आ रहा है समझ में। तो कह रहा है ये क्रेडिटर की इंटेंशन ये है कि भैया जो 10,000 के डिवेंचर हैं वो तो तेरे ही हैं और कंपनी भी तेरी ही है, तो लॉस हुआ है तो तू हमें पैसे देना, तू अपने पैसे क्यों निकाल रहा है पहले, समझ में आ रहा है। उसने डिवेंचर भी लिए थे और कंपनी के शेयर्स भी लिए थे। तो अब सोलमन ये बोल रहा है कंपनी अलग है, मैं अलग हूँ, सेपरेट लीगल एंटिटी है, मैं तो भैया लेंडर हूँ, मैंने पैसा दिया हुआ है, डिवेंचर दिए हुए हैं, सही है, मैंने डिवेंचर का पैसा दिया हुआ है, यानी डिवेंचर खरीदे हुए हैं कंपनी के और कंपनी को पैसा दिया हुआ है। तो डिवेंचर क्या होता है कंपनी के लिए, एक तरह से डेट है, लोन है, तो कंपनी पहले उसे चुकाएगी। तो यहाँ पे कौन जीतेगा आप बताओ, आप हो जज साहब, क्रेडिटर्स को पैसा मिलेगा या डिवेंचर होल्डर को, जो कि सोलोमन ही है? बोलो पहले बताओ, केस समझ में आया? मैं दोबारा से समझाता हूँ, यहां समझाता हूं आपको, वहां लिखने में दिक्कत हो रही है। आइए, क्या केस था? एक सोलोमन है, है ना, एक सोलोमन की वाइफ है, एक डॉटर है और चार छोटे छोटे बच्चे हैं, यही था ना केस, सही है। इसका एक धंधा था, धंधे का अमाउंट कितना है देखना, थ्री एट, अमाउंट बताना, 38782 इतना है इसका टोटल एसेट थी इसके एक अपने धंधे की जो ये प्रोप्राइटरशिप में कर रहा था, ठीक है। इसने इस धंधे को कन्वर्ट कर लिया किसमें, प्राइवेट लिमिटेड में, ठीक है। अब प्राइवेट लिमिटेड में कन्वर्ट करा तो इसने 20,000 के तो लिए शेयर्स, समझ में आया, एटलीस्ट एक एक सबको दिया है, बाकी इसने लिए होंगे, समझ में आ गया आपको। तो वो मैं खोल नहीं रहा यहाँ पे, सब हैं इसमें फैमिली वाले, सोलमन भी है और बाकी सब भी हैं। क्लियर है वो, ये चीज क्लियर है, बोलो। और बाकी 10,000 के इसने लिए क्या, डिवेंचर्स, समझ में आ गया। और बाकी इसने कैश ले लिया था तो वो मैं धंधे में नहीं डाल रहा, मैंने ये बोल दिया कि 30,000 का इसने ले लिया।
और यहाँ तीस हजार की एसेट धंधे में आ गई। समझ में आया? क्लियर है? अब काम कर रहे थे, काम करते करते डेटर क्रेडिटर होते हैं धंधे में, नहीं होते? काम करोगे तो डेटर बढ़ेंगे, क्रेडिटर बढ़ेंगे, डेटर की पेमेंट होगी, क्रेडिटर की पेमेंट होगी। तो जब ये कंपनी लिक्विडेशन में गई तो यहाँ पे एसेट तो बची, क्योंकि लॉस में ठीक से नहीं चली, एसेट तो बची सिक्स जीरो फाइव जीरो की, लेकिन लाइबिलिटी में क्या क्या बचा बताओ? डिवेंचर बचे दस हजार के और आठ हजार के क्या बचे? क्रेडिटर्स। बाकी बैलेंस शीट टैली हो रही होगी, है ना, अकाउंट वाले सर से करा लेना टैली, ठीक है। अभी इतना ही समझ लो। क्या बचा बोलो? एसेट इतनी है और लाइबिलिटी इतनी ज्यादा है, तो इन दोनों में आपस में लड़ाई चल रही है, सोलमन में और यहाँ पे बहुत सारे क्रेडिटर्स हैं उनमें। क्रेडिटर्स बोले हैं पहले हमें मिलेगा और सोलमन, सेलोमन बोल रहा है पहले हमें मिलेगा, क्योंकि मेरा तो लोन है एक तरह का। क्रेडिटर्स पे तो कहानी बाद में आएगी, पहले लोन चुकाएगी कंपनी। सीक्वेंस अगर बोलें तो कंपनी पहले लोन चुकाएगी, लेकिन इनके, इनके इंटेंशन ये है कि जो सेलमन है उसी की तो कंपनी है और उसी ने लॉस करा ये सब, तो भैया हमें दो ना पैसा, सोलमन क्यों ले जाएगा घर पे? तो सेलमन ने ये सिखाया कि भैया सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट है, मैं अलग हूं, कंपनी अलग है, मेरे लोन भी एक अलग लोन की तरह काउंट होंगे और जो पहले पैसा मिलेगा वो मुझे मिलेगा, ना कि आपको। समझ में आया? ये केस में डिसीजन आया। क्लियर है? तो इससे सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट और स्ट्रांग हो गया और उसमें ये पता चला कि भैया सेपरेट लीगल एंटिटी में बंदा अलग होता है, बिजनेस अलग होता है। क्लियर है या नहीं है? अब देखिए जजमेंट क्या आई, समझ में आया? आप बोलो बच्चों। अब देखिए जजमेंट क्या आई। अब मैं जो पढ़ने जा रहा हूं वो जजमेंट है बेटा, ध्यान से देखना। कह रहा है the house of the lord यानी जज साहब रिजेक्टेड द दीज कंटेंशंस। किसकी कंटेंशन रिजेक्ट कर दी? क्रेडिटर्स की। किसकी? और कह रहा है एंड हेल्ड, कहां जहां पे भी बेटा ये लिखा हुआ हेल्ड that, इसका मतलब ये डिसीजन है। इसका मतलब क्या है? ये डिसीजन है। Held that a company on the registration has its own existence और the personality separate and the distinct from its member, and as a result a shareholder cannot be equated with a company even if he hold virtually the entire share capital of the company. तो कह रहा है कि कभी भी शेयर होल्डर को कंपनी के साथ इक्वेट नहीं करेंगे, ये नहीं बोलेंगे कि कंपनी और शेयर होल्डर सेम है, हमेशा कंपनी और शेयर होल्डर अलग-अलग होंगे। और इस केस में सोलोमन, सैलोमन जीत गया और सारा पैसा सैलोमन को मिला। समझ में आया? क्यों? क्योंकि सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट है। क्लियर है या नहीं है? चलें आगे।
चलें आगे, बोलो, आप बोलोगे तभी चलूंगा। बोलो बोलो, चलें आगे। हाँ अब सुनना, ऐसे तो बेटा हर कोई धंधा करेगा, ध्यान से सुनना, बढ़िया लाइनें खींच देता हूं मैं तो। ऐसे तो बेटा हर कोई धंधा करेगा और ऐसे ही लॉस दिखा देगा और पैसा उड़ा देगा। अरे क्या लिख दिया भैया, अगला गया लग रहा है। सुनना ध्यान से, ऐसे तो हर कोई धंधा करेगा, लॉस दिखा देगा और यहां पे अपने ही लोन को रख लेगा, है ना, मान लो एक लाख रुपए, और कंपनी में लॉस दिखाते रहेंगे, धीरे धीरे हमारी जो एसेट होगी वो कम हो जाएगी, है ना, और हम क्रेडिटर को पेमेंट नहीं करेंगे जानबूझ के। कर सकते हैं ऐसा हम? क्रेडिटर से हमने बहुत सारा उधार माल ले लिया, बेच दिया, बेच के लॉस में दिखा दी कंपनी, खर्चे फालतू के दिखा दिए और ये बोल दिया हम पे तो पैसा ही नहीं है, अब जो पैसा बचा है वो हम लेंगे क्योंकि हम पहले से हमने मान लो डिवेंचर होल्डर या लोन लिया हुआ है, हम डिवेंचर होल्डर हैं या कंपनी ने हमसे लोन लिया हुआ है। समझ में आ रहा है? तो ऐसे सेपरेट लीगल एंटिटी का जो कंसेप्ट है उसे मिसयूज भी करा जा सकता है। अभी मैं केसेस पढ़ाऊंगा आपको जहां पे सेपरेट लीगल एंटिटी का जो कंसेप्ट है उसको मिसयूज करा गया है। डन। तो वहां पे एक नया कंसेप्ट आया लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का। ये एक तरह की कॉर्पोरेट व्हील हो गई अभी, जिससे सॉलमन बच गया, सैलमन को पैसा मिल गया, कॉर्पोरेट व्हील हो गई, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर ने उसको बचा लिया और उसको पैसा मिल गया, क्रेडिटर को नहीं मिला। लेकिन कई कई जगह जब कंपनी में फ्रॉडबाजी चल रही होती है, किस तरह की, कि इन्वेस्टर को इन्वेस्टर के पैसे को गलत तरीके से यूज करते हैं और लॉस दिखा देते हैं और बाद में कंपनी को डुबा देते हैं और ये बोल देते हैं भैया हमारी लाइबिलिटी तो लिमिटेड है, हम नहीं दे सकते, हाथ खड़े कर लो। समझ में आया? इन्वेस्टर से मैंने पैसा लिया, कंपनी में यूज करा, लॉस दिखाया, अपनी सैलरी दिखाए जा रहा हूं वहां पे, अपने और खर्चे दिखाए जा रहा हूं, ठीक है, गाड़ियों में घूम रहे हैं, व्हीकल चला रहे हैं कंपनी के नाम पे, लॉस दिखा दिया। लॉस से धीरे धीरे क्या होगा, एसेट कम होगी धीरे धीरे। जब लिक्विडेशन में कंपनी गई, वहां पे भी अपने डिवेंचर खड़े हैं, पैसा खुद ले लिया, पैसा दिया नहीं क्रेडिटर्स को। क्रेडिटर को पैसा जाना जरूरी है या नहीं है? आपने किसी से माल परचेज करा था उधार, उनकी पेमेंट ही नहीं करी, तो एक तरह से चोरी कर रहे हो आप। आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा। तो आप सेपरेट लीगल एंटिटी को ऐसे इंस्टांसेस देखे गए कि जहां पे मिसयूज भी करा जाता है, तो उसके लिए कंसेप्ट बनाया गया लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का, जहां पे ये बोला गया कि भैया हम ना कॉर्पोरेट व्हील को हटा देंगे और ये देखेंगे कि बिहाइंड दी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर कौन था, किस बंदे ने ये दिमाग लगाया और ऐसे मिसयूज करा कंपनी के सेपरेट स्टेटस का, सेपरेट लीगल एंटिटी का, तो उस केस में उस बंदे को सजा होगी। क्लियर है? पढ़ें।
आइए आगे, सेपरेट लीगल एंटिटी तो समझ में आया। सोलमन ने ही केस करा जिससे लोगों को अकल आई। जैसे हमारे इंडिया में एक स्कैम हुआ था, स्कैम 1992, जिससे हमारे इंडिया के लोगों को अकल आई थी, तब उन्होंने सेबी को लॉन्च करा। सेबी जानते हो, security exchange board of India. जब कब लॉन्च हुआ था आप देखना, उसके लॉन्च की डेट स्कैम 1992 ही है। जब वो स्कैम हुआ था ना, तब पता चला कि एक रेगुलेटरी बॉडी बिठाने की जरूरत है जो इन पे ध्यान रखेगी कि ये लोग ऐसे ऐसे स्कैम करके भी पैसा बना सकते हैं। समझ में आया? तो वैसे ही सोलमन का केस हुआ और हमें समझ में आया कि सेपरेट लीगल एंटिटी को भी मिसयूज करा जा सकता है। अभी उसने नहीं करा, लेकिन फ्यूचर में इसको मिसयूज कर सकते हैं लोग। तो इसके लिए एक कंसेप्ट बनाया गया लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का, जहां पे ये देखा गया कि भैया आप कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर लेके कुछ भी गलत काम नहीं कर सकते। अगर आप कोई गलत काम कर रहे होगे तो बिहाइंड दी कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर देखा जाएगा कि कौन बंदा शामिल था और उसको सजा होगी। चलें आगे, आइए, चलिए चलिए आइए, ये है बेटा कॉर्पोरेट व्हील। आइए कॉर्पोरेट व्हील समझिए। कॉर्पोरेट व्हील का मतलब, व्हील का मतलब क्या है? कॉर्पोरेट व्हील का मतलब है कॉर्पोरेट शील्ड। कॉर्पोरेट शील्ड जिससे हम बचे रहेंगे। हमारी लायबिलिटी क्या है? लिमिटेड है। लेकिन अगर ये देखा जाएगा, नीचे देखो लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील में बहुत सारे केसेस हैं। अगर ये देखा जाएगा कि आप इनमें से कोई भी काम कर रहे हो, इनमें से कोई भी काम कर रहे हो, तो उस केस में आपकी लायबिलिटी लिमिटेड नहीं होगी और उस केस में हम सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट नहीं लगाएंगे। ये देखेंगे कि इसमें किसका हाथ शामिल था और उसको सजा दी जाएगी। समझ में आ रहा है? क्लियर है? चलें आगे, आइए। आ सकता है। हाँ, सेपरेट लीगल एंटिटी का कोई भी क्वेश्चन आएगा उसमें आपको ये लिखना है। सेपरेट लीगल एंटिटी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा उसमें सोलमन वर्सेस सोलमन लिखना है। वो वेल नोन केस है उसका और हर जगह पढ़ाया जाता है, आपके कॉलेज में भी पढ़ाया जाएगा। क्लियर है? तो आपको सेपरेट लीगल एंटिटी जब लिखोगे तो वहां पे लिखना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? Due to separate legal entity तो वो बच गया, उसको पैसा मिल गया और क्रेडिटर को पैसा नहीं मिल पाया। हाँ, समझ में आ रहा है? आइए, आप सोचो यहाँ पे तो अमाउंट छोटी थी 6000 और 10,000, आप सोचो ना ये 6 करोड़ और 10 करोड़ होते हैं तब कैसा लगता। क्रेडिटर को तो ये लगता मेरे को भी कुछ मिल जाए, लेकिन उनको कुछ नहीं मिला। क्लियर है? आइए कॉर्पोरेट व्हील पढ़ते हैं बेटा। कह रहा है company is identified separately from its member. ये कॉर्पोरेट व्हील है। कॉर्पोरेट व्हील बोले तो कॉर्पोरेट शील्ड। कैप्टन अमेरिका देखा है आपने, उसके पास एक शील्ड होती है, वैसे ही कंपनी के पास अपनी कॉर्पोरेट शील्ड होती है, है ना, जिसमें जो मेंबर होते हैं उन्हें अलग ट्रीट करा जाता है और कंपनी को अलग ट्रीट करा जाता है। पहले देख लीजिए क्या बोला गया, company is identified separately from its member. कह रहा है member are shield from the liability connected to the company's action. कह रहा है भैया मेंबर लाइबल नहीं होंगे कंपनी की लाइबिलिटी के लिए, क्योंकि मेंबर की लाइबिलिटी लिमिटेड है। ये कॉर्पोरेट व्हील का कंसेप्ट है, है ना। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का कंसेप्ट है कि उसमें हम कॉर्पोरेट व्हील हटा देंगे, शील्ड हटा देंगे, ये देखेंगे कि भैया पीछे आप जानबूझ के ऐसा कर रहे थे तो आपको सजा होगी। समझ में आया? आगे आइए। कह रहा है member enjoy the corporate insulation and the share holder are protected from the act of the company. तो कह रहा है शेयर होल्डर हमेशा प्रोटेक्टेड है कंपनी के एक्ट के लिए, कभी भी कंपनी के एक्ट के लिए शेयर होल्डर को लाइबल नहीं बनाया जाएगा, शेयर होल्डर को सिर्फ शेयर होल्डर के एक्ट के लिए ही लाइबल बनाया जाएगा। ये एक कंपनी का कॉर्पोरेट व्हील का कंसेप्ट है। कॉर्पोरेट व्हील का मतलब है कॉर्पोरेट शील्ड, जिसमें जो मेंबर होते हैं वो शील्डेड होते हैं from the corporate structure of the company. Clear है? क्लियर है यहां तक? आइए अब सुनना, देखो कह रहा है Solomon versus Solomon and the company limited laid down the foundation of concept of the corporate veil और द इंडिपेंडेंट कॉर्पोरेट पर्सनैलिटी। इससे समझ में आ गया कि सेपरेट लीगल एंटिटी का कंसेप्ट है और जो कंपनी है वो एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति है और मैं एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति हूं जो कंपनी को ऑन कर रहा हूं, यानी जो कंपनी का ऑनर है। क्लियर है? आगे आइए। कह रहा है इफेक्ट ऑफ कॉर्पोरेट व्हील क्या होता है? कह रहा है only company is liable for the act and the default done in the name of the company even though the director and the employee acted on behalf of the company, वो लाइबल नहीं होंगे, कंपनी ही लाइबल होगी। समझ में आया? कह रहा है कॉर्पोरेट व्हील का इफेक्ट यह है कि हमेशा कंपनी अपने एक्ट के लिए लाइबल होगी, कभी भी डायरेक्टर्स या एम्प्लॉय या कंपनी के ऑनर उसके एक्ट के लिए लाइबल नहीं माने जाएंगे। क्लियर है? आगे चलें। ये कॉर्पोरेट व्हील था। Corporate veil just like a separate legal entity कि कॉर्पोरेट जो कंपनी है वो अलग है और ऑनर है वो अलग है, कंपनी के लिए हम लाइबल नहीं होंगे, हमारे एक्ट के लिए कंपनी लाइबल नहीं होगी। क्लियर है? अरे बोलो। लेकिन अब आइए, अब बात करते हैं पर्दा उठाने की, यानी शील्ड को हटाने की। क्या कह रहा है? लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील। इसमें क्या बोला गया? इसमें यह बोला गया कि अगर, सुनिए, अगर कंपनी कुछ ऐसा ऐसा कर रही है जिससे ये लगता है कि भैया आप कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर को क्या कर रहे हो, कंपनी के मिसयूज कर रहे हो। क्या कर रहे हो? मिसयूज कर रहे हो। अरे कोई भी कंसेप्ट लाया गया इसलिए लाया गया कि अच्छे से यूज हो और लोगों को फ्लेक्सिबिलिटी आ जाए, लोग अच्छे से काम कर सके बिना डर के कि मेरी लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। डन। लेकिन आप इसी का मिसयूज करने लग गए। आपने क्या करा, लाइबिलिटी मेरी अनलिमिटेड है, दुनिया भर के लोन लो, ढंग से काम मत करो, जितना पैसा आ रहा है निकालते जाओ कंपनी से, पैसा तो इन्वेस्टर का है, भाड़ में जाए, कल को कंपनी डूब जाएगी, हमें तो कुछ देना नहीं है, हमारी लाइबिलिटी क्या है, लिमिटेड। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? तो कह रहा है इस, इस तरह के अगर केसेस होंगे जहां पे आप कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर कंपनी का मिसयूज कर रहे होगे, वहां पे हम आपकी कॉर्पोरेट व्हील को क्या कर देंगे, लिफ्ट कर देंगे, आपकी कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट कर देंगे। यानी हम ये देखेंगे कि पर्दे में कौन है, यानी किसकी ये प्लानिंग है। समझ में आया? कोई और गाना तो याद नहीं आ रहा आपको गंदा संदा सा? आगे आ जाओ, कंट्रोल, अगर आ भी रहा है तो कंट्रोल करना है। आगे आ जाओ।
कह रहे हैं लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल पढ़ा दूं आप, कंसेप्ट समझ में आया? माइंड मेकअप हो गया कि कंसेप्ट क्या है? बोलो। नहीं नहीं सर, मगर आप बोल सही रहे हो, नींद बढ़िया आ रही है। हाँ बोलो, चले, कुछ समझ में आ रहा है, पल्ले पड़ रहा है या मैं वैसे ही? हाँ पढ़ाऊं अब? आ जाओ। कह रहा है it means looking behind the company. ध्यान से प्लीज, क्या पढ़ा रहा हूं बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या पढ़ा रहा हूं? लिफ्टिंग ऑफ, इसका मतलब क्या है, आइए। कह रहा है it means looking behind the company as a legal person, यानी हम देखेंगे कि कंपनी के पीछे कौन है। That is disregarding the corporate entity and paying regard instead of real realities behind the legal facade. कह रहा है हम यहां पे सुनिएगा, हम यहां पे कॉर्पोरेट आइडेंटिटी को भूल जाएंगे और ये देखेंगे कि कंपनी के पीछे कौन शामिल था, किसका हाथ था, कौन इस कॉल्यूजन में शामिल था। तो हम ये देखेंगे और पर्दा हटा देंगे। हम कॉर्पोरेट व्हील को, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर को हटा के देखेंगे। समझ में आ रहा है? कॉर्पोरेट व्हील को हटा के हम रियलिटी पे फोकस करेंगे कि कौन इस कॉल्यूजन का पार्ट था, इस तरह की प्लानिंग कौन कर रहा था। समझ में आया? आइए आगे सुनिएगा। कह रहा है where the court ignore the company and concern and concern themselves directly with the members और the manager, the corporate veil may be said to have been lifted. Only in the appropriate circumstances the court shall lift the corporate veil. कह रहे कुछ अप्रोप्रिएट सर्कमस्टांसेस में ही कोर्ट कंपनी की कॉर्पोरेट व्हील को क्या कर सकते हैं, लिफ्ट कर सकते हैं, हटा सकते हैं और ये देख सकते हैं कि who is behind the company, कौन इस चीज को प्लान कर रहा था। क्लियर है? चलें आइए सुनिएगा। कह रहा है the following are the cases where the company law disregard the principle of corporate personality. Same question आएगा आपके एग्जाम में, क्या पूछेगा? फॉलोइंग की जगह बस स्टेट्स लिखा होगा, है ना? क्या लिखा होगा? या डिस्क्राइब लिखा होगा। बोलेगा कि describe the cases where the company law disregard the principle of corporate personality. Same question आएगा। समझ में आ रहा है? अब मैं हिंदी में बता देता हूं इसका मतलब क्या है। बोल रहा है कि बताइए कब हम कंपनी की कॉर्पोरेट व्हील का जो पर्दा कंपनी को मिला हुआ है उसको लिफ्ट कर देंगे, हटा देंगे, किस केसेस में? तो ये केसेस दिए गए हैं, इन केसेस में हम कंपनी के कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर को हटा के देखेंगे who is behind the company. Clear है? चलें आगे, आइए।
कह रहा है corporate veil sell, corporate veil will be lifted. पहला केस क्या है? ट्रेडिंग विद एनिमी। दूसरा केस क्या है? Where the corporate entity is use to avoid और सर्कमवेंट द टैक्सेस, यानी आप टैक्स की चोरी कर रहे हो। दूसरा केस क्या है? Where the company form other company as their subsidiary to act as their agent. एक एक करके सब समझाऊँगा, डरना मत, सही है। आगे आइए, to avoid the legal obligation, कह रहा है where the, where the device of incorporation is adopted for the some illegal और इम्प्रॉपर पर्पस। अगर आपने कंपनी किसी इम्प्रॉपर पर्पस या इलीगल पर्पस के लिए बनाई है तो। चलें एक एक करके डिस्कस कर लें। आगे आइए, पहला केस मैं आपको पढ़ाऊँगा। पहला केस बेटा हम ये वाला पढ़ रहे हैं, कंपनी का नाम पढ़ना जरा, Daimler company limited versus Continental tyre and rubber company. ये भी केस है, जैसे सोलमन वर्सेस सोलमन था वैसे ही ये केस है। क्या है बोलो बोलो? Daimler company limited versus Continental tyre and rubber company. सुनिए, मैं आपको थोड़ा थोड़ा इसका आइडिया दे देता हूं। दो कंपनियाँ थी बेटा, एक कंपनी ये और एक कंपनी ये, ठीक है, डैमलर और कॉन्टिनेंटल टायर। डी और सी बोल दूँ मैं, आ रहा है समझ में आपको? तो दो कंपनी थी, एक डी और एक सी। डन। सुनिएगा, एक कंपनी थी बेटा जर्मनी की, कहां की कंपनी थी ये? जर्मनी में इनकॉर्पोरेट हुई थी, सही है। और एक दूसरी कंपनी भी थी, रशिया के साथ हुआ था मेरे ख्याल से। एक दूसरी कंपनी भी क्या थी, सुनिएगा, एक जो ये डी कंपनी है, इसमें जो मेंबर्स हैं वो कहाँ के हैं बेटा? जर्मनी के हैं। कहाँ के मेंबर्स हैं? जर्मनी के हैं। लेकिन ये जो कंपनी है ये बनी कहाँ है? रशिया में। तो ये कैसी कंपनी हो गई? डी कंपनी कैसी हो गई बताओ मेरे को। अरे इसका जो रेजिडेंस है वो कहाँ पे है? रशिया में, तो इसे रशियन कंपनी बोलेंगे। और कॉन्टिनेंटल वाला, कॉन्टिनेंटल को क्या बोलेंगे? अरे बोलो, जर्मनी की कंपनी बोलेंगे, ठीक है। लेकिन सुनना, अगर ध्यान से देखा जाए तो इसमें मेंबर सारे कहाँ के हैं? जर्मनी के। अब सुनना, वर्ल्ड वॉर हो गई बेटा, वर्ल्ड वॉर वन की कहानी है शायद ये। जब वर्ल्ड वॉर हो गई तो इसमें रशिया और जर्मनी की लड़ाई हो गई। किस किस की लड़ाई हो गई? जर्मनी की। अब वॉर डिक्लेयर हो गया है, क्या इंग्लैंड है, इंग्लैंड लिख देता हूँ, ये लो ना, तो मैं ये देखना है बस वॉर हुआ है, डन। दो कंट्री हैं अलग अलग, उसमें वॉर हुआ है, डन। सुन लेना, दोनों के बीच क्या हो गया, वॉर हो गया। लेकिन सुनना, अगर ऊपर ऊपर से आप देखोगे तो ये तो इंग्लैंड में इनकॉर्पोरेट हुई है, तो इंग्लैंड की कंपनी मानी जाएगी और ये बाहर की कंपनी मानी जाएगी, डन। लेकिन बाद में जब डिटेल में गए तो पता चला यहाँ तो वहां के मेंबर हैं। इस कंपनी में, हमारी कंपनी में जो कहाँ पे इनकॉर्पोरेट हुई है, बोलो, इंग्लैंड में। जो कहाँ पे इनकॉर्पोरेट हुई है, इंग्लैंड में। वहां पे मेंबर किसके हैं, जर्मनी के। तो अगर आप इसका कॉर्पोरेट आइडेंटिटी हटा दो और ध्यान से देखो तो आपको समझ में आएगा कि इस कंपनी को आपके दुश्मन चला रहे हैं। अगर आप इंग्लैंड में हो तो समझ में आ रहा है आपको, आपके दुश्मन इसके मेंबर्स हैं, आपके दुश्मन इसमें सारे डायरेक्टर, डायरेक्टर्स हैं और आप दोनों कंट्री में वॉर छिड़ी हुई है। समझ में आ रहा है? तो क्या इस कंपनी को आप वहां पे काम करने दोगे? तो आप इस कंपनी को क्या ये नहीं बोलोगे ये भी आपकी एनिमी कंपनी हो गई, ये भी आपके लिए एलियन एनिमी हो गया, ये भी आपके लिए डिस्क्वालीफाइड पर्सन हो गया, बोलो, है ना? तो यही डिसीजन आया था इस केस में। अब एक बारी पढ़ ले, समझ में आया आपको? एक बारी पढ़ लेते हैं, आइए। गेम समझ में आई? बोलो बोलो। यही गेम यहाँ पे डिस्क्राइब करी हुई है, एक बार मैं आपके लिए रीड मार देता हूँ फटाफट। कह रहा है C company was floated in the London for, क्या लिखा है मेरे में लाइन आ रही है, मार्केटिंग है, फॉर मार्केटिंग। सुनिएगा, कह रहा है C company was floated in the London for marketing tyres manufactured in Germany. C company इन्होंने कहां पे खोली, बोलो, लंदन में। सी कंपनी इन्होंने कहां पे खोली, लंदन में, जो किसकी मार्केटिंग करती है, उन टायर्स की जो मैन्युफैक्चर कहां होते हैं, जर्मनी में। समझ में आ रहा है कुछ? आगे आ जाओ। कह रहा था majority of the C's company shares were held by the German national residing in the Germany. Game समझ में आ रही है? इंग्लैंड की कंपनी है और जर्मन नेशनल ने, जर्मन के लोगों ने उसके share, most of the share उसने रखे हुए हैं, सही है। कह रहा है during the world war the C company filed a suit against the D company for the recovery of the trade debt. The D company contended that the C company was the alien enemy of the company, Germany being at the war with the England at the time, and that the payment of the debt would be trading with the enemy. The court agreed with the contention of the defendant. तो इस केस में ये बोला गया कि भैया ये जो दोनों कंपनी, ये जो कंपनी है वो हमारी एनिमी कंपनी है, तो उसको कोई भी पैसा नहीं दिया जाएगा। समझ में आया? कंपनी इंग्लैंड में थी और कंपनी इंग्लैंड में रह के जर्मन में एक कंपनी थी, उसके टायर की मार्केटिंग करती थी, लेकिन जो इंग्लैंड की कंपनी थी उसमें जो मेंबर थे वो जर्मनी के ही थे और इंग्लैंड और जर्मनी में लड़ाई हो गई थी।
केस समझ में आ रहा है? तो उसका कुछ पैसा बकाया था यहाँ के लोगों पे, तो उन लोगों ने मना कर दिया हम नहीं देंगे क्योंकि ये एनिमी की कंपनी है, हम इनको पैसा नहीं देंगे, इन पैसों से गोला बारूद लाके हम पे डाल देंगे। ये समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? यही तो होगा, वॉर हो रहा है तो सारा पैसा कहाँ लग रहा होगा? वॉर में। पहले देश बचाएँगे तभी तो चलेगा कुछ। आइए आगे, समझ में आया केस या नहीं आया समझ में या नहीं? तो कह रहा है सुनिएगा, अब कह रहा है अगर ट्रेडिंग विद एनिमी हो रहा है तो आप कॉर्पोरेट व्हील को हटा के देखोगे कि पीछे कौन है। आप ये नहीं बोल सकते कि जर्मन के लोग तो अलग है और कंपनी अलग है, कंपनी को पैसा दो। गेम समझ में आ रही है? इंग्लैंड में जो कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई है उसमें मेंबर कहाँ के हैं? जर्मनी के। आप ये नहीं बोल सकते कि भैया मेंबर जर्मनी के अलग हैं, वॉर हो रहा है कोई बात नहीं, अलग हैं, आप कंपनी को पैसा दो, हम आप पे बम फोड़ेंगे निकाल के। क्या बोल सकते हो ऐसा? नहीं बोल सकते। तो इस केस में कॉर्पोरेट व्हील आपकी लिफ्ट कर दी जाएगी और ये देखा जाएगा who is the behind the company. आ रहा है या नहीं आ रहा? बोलो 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 बोलो। हाँ, अरे समझ में आ रहा है? चलें आगे, आगे चलें। अब ये पढ़ लो, एक आसान सा पढ़ा देता हूं पहले, सुनिए ये वाला केस पढ़ते हैं बेटा। केस क्या है पढ़ना, Merchandise Transport Limited versus British Transport Commission. समझ में आया? हाँ, मैं सिंपली समझा देता हूं, फिर आप रीडिंग मार लेंगे, है ना। सुनना, एक कंपनी थी ए लिमिटेड और हमें चाहिए था लाइसेंस किसी चीज का। हमने क्या करा बेटा, लाइसेंस के लिए अप्लाई करा यहाँ पे अथॉरिटी के पास, आरटीओ बोल देता हूं मैं इसको। अथॉरिटी के पास आपने अप्लाई करा लाइसेंस के लिए। आपको मान लो ट्रांसपोर्ट के लिए कोई लाइसेंस चाहिए, आपको शहर में जितनी भी लॉरी वगैरह है वो चलवानी है, तो आपको लाइसेंस चाहिए। आपने अप्लाई करा और आपने अप्लाई करा आरटीओ के पास, आपके पेपर में कमी पाई गई, आपका जो लाइसेंस था वो क्या कर दिया गया, रिजेक्ट। ठीक है। फिर आपने क्या करा, एक कंपनी बना दी बी लिमिटेड, बोला ए को ही तो रिजेक्ट करा है, मैं बी से अप्लाई करूँगा, अब बी से सारे पेपर लगाऊँगा, उसको एक्सेप्ट करवाऊँगा। और मेजर दिक्कत थी कोई, ठीक है। तो आपने अब क्या करा, आपने बोला ये सेपरेट लीगल एंटिटी है, ये भी सेपरेट लीगल एंटिटी है, मैं तो भैया बी से अप्लाई कर रहा हूं, मेरे को दो अब लाइसेंस। इसने पेपर वेपर बनवा दिए कहीं से नकली सकली, ठीक है। बाद में पता चल दिया आरटीओ को कि ये तो कंपनी ही नहीं किया जिन्होंने एक ए से अप्लाई करा था, तो ये इसको भी मना कर देंगे। समझ में आया?
समझ में आया? आइए अब देखो यहाँ से पढ़ो, समझ में आएगा। कह रहा है transport company wanted to obtain the licence from for its vehicle. एक ट्रांसपोर्ट कंपनी थी जिसको क्या चाहिए था? लाइसेंस चाहिए था अपने व्हीकल के लिए। कह रहा है but could not do so if applied in its own name. उसने अपने नाम से अप्लाई करा तो उसे नहीं मिला लाइसेंस, कुछ कमी थी। फिर क्या कहता है? कह रहा है it therefore form a subsidiary company. उसने बोला कोई बात नहीं, मैं दूसरी कंपनी बना देता हूँ। उसने एक नई कंपनी बना दी। And the application for the licence was made in the name of the subsidiary. एक दूसरी कंपनी से अब एप्लीकेशन फाइल कर दी। कह रहा है the vehicle were to be transfer to the subsidiary company, और व्हीकल भी उसके नाम पे ट्रांसफर कर दिया। ठीक है, कह रहा है हेल्ड द पेरेंट एंड, कह रहा है held the parent and the subsidiary were one commercial unit and the application for the licence was rejected. ये डिसीजन आया कि भैया ये दोनों सेम कमर्शियल यूनिट हैं, तो भैया हम किसी के भी नाम से लाइसेंस नहीं देंगे। हो सकता है इन कंपनी के किसी ड्राइवर ने पहले किसी को उड़ा दिया हो, ब्लैक लिस्ट हो रखी हो, हो सकता है नहीं हो सकता, आप बताओ ना। मान लो ब्लैक लिस्ट हो रखी हो कंपनी, उसने ए से अप्लाई करा नहीं मिला, फिर कह रहे बी से अप्लाई करेंगे, नाम उसके नाम कर दिया व्हीकल और फिर अप्लाई कर रहे हैं। तो इस तरह से भी काम नहीं चल पाएगा। अगर आप एक बार ब्लैक लिस्ट हो गए हो और आप दूसरी कंपनी बना के कुछ चीज़ एक्वायर करना चाह रहे हो, लाइसेंस वगैरह, तो वो आपको नहीं लग-, मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे ये बोला जाएगा कि आप सेम कमर्शियल यूनिट हो। समझ में आया? तो यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, आप बस लॉ को डिफीट करने के लिए, लाइसेंस वाले लॉ को डिफीट करने के लिए दूसरी कंपनी बनाई आपने, आपने सिर्फ लाइसेंस लेने के लिए बनाई, तो आप तो मिसयूज कर रहे हो ना कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर का। आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा? तो ऐसे मिसयूज हम नहीं करने देंगे। उस केस में आप अगर आप ब्लैक लिस्ट हो गए हो तो आपकी दूसरी कंपनी भी, सब्सिडरी कंपनी भी ब्लैक लिस्ट मानी जाएगी। क्लियर है? बोलो बोलो। देखो अब ये जो पॉइंट था ये इससे रिलेटेड था बेटा, एक मैंने पढ़ा दिया ट्रेडिंग विद एनिमी, ये इससे रिलेटेड था। कह रहा है where the company form other company as their subsidiary to act as their agent. समझ में आया? चलें आगे। समझ में आ रहे हैं दीदी? ऑलरेडी पढ़ चुकी हो, समझ में आ रहे हैं? सब पढ़ा हुआ है, समझ में नहीं आ रहा फिर? अच्छा, डूब के मर जाओ। गिलफोर्ड में क्या हुआ था मैडम बताओ फिर, बोलो। गिलफोर्ड में क्या हुआ था आप बताओ फिर।
दीदी ने पढ़ा हुआ है ना, आपको मैंने कितने केस पढ़ाए बताइए? डैमलर वर्सेस कॉन्टिनेंटल टायर में क्या हुआ था? डीएनसी में ट्रेडिंग विद एनिमी नहीं चलेगा, अगर कोई बाहर के नेशनल जिनसे हमारा वॉर चल रहा है वो यहाँ पे मेंबर है तो उस कंपनी को भी हम पैसा नहीं देंगे क्योंकि वो एलियन एनिमी है, हम उसके साथ कोई भी व्यापार नहीं करेंगे। ये पढ़ा। दूसरा केस हमने क्या पढ़ा बताओ? हाँ, merchandise transport limited versus British transport limited. यहाँ पे हमने क्या पढ़ा कि अगर आप एक बार ब्लैकलिस्ट हो गए तो आपकी सारी सब्सिडरी ब्लैकलिस्ट हो गई, आप दूसरी कंपनी बना के एज ए एजेंट वर्क नहीं करवा सकते लाइसेंस लेने के लिए। और इससे पहले हमने पढ़ा सोलोमन वर्सेस सोलोमन, उसमें हमने सेपरेट लीगल एंटिटी देखा। आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा? आगे आ जाओ। अब दीदी बता रही है गिलफोर्ड सेम बिजनेस नहीं कर सकता है ना, तो उसने डिफीट कर दिया लॉ। आइए, दीदी ने सही बताया। अब पढ़ रहे हैं हम कौन सा बेटा? Guilford motor company versus home. इसमें क्या था, आप सिर्फ गिलफोर्ड मोटर कंपनी भी लिख दोगे तब भी आपका चलेगा, है ना, लेकिन आपको कोशिश करनी है कि अगर आप केस का नाम लिख रहे हो तो पूरा का पूरा लिखना है और ठीक लिखना है, ठीक है। तो याद करोगे, रट्टा मारोगे तो पूरा मारना है, सही है। इसमें क्या हुआ था मेरे बच्चे, इसमें एक कंपनी थी, है ना, इसमें एक कंपनी थी जिसमें एक बंदा काम करता था, मान लो ए लिमिटेड एक कंपनी थी, ठीक है, और इसमें ये हमारा दोस्त काम करता था जिसका नाम था जी, ठीक है, क्या नाम था इसका? जी। ये कंपनी क्या करती थी, मान लो ये हॉर्न बेचती थी, क्या बेचती थी? हॉर्न बेचती थी या कोई भी सर्विस देती थी एक्स वाई जेड। इसने क्या करा, यहाँ से अपनी मेंबरशिप हटा दी, अपनी जॉब हटा के नया काम चालू कर लिया, और इस, इसके सर्विस एग्रीमेंट में ये लिखा हुआ था कि भैया आप सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में नहीं जा सकते, आप सिमिलर लाइन ऑफ बिजनेस में नहीं जा सकते, और ऑलरेडी जो कंपनी के क्लाइंट हैं आप उनको सॉलिसिट नहीं कर सकते। क्या इस तरह का एग्रीमेंट हम डाल सकते हैं? क्या इस तरह की रिस्ट्रिक्शन डाल सकते हैं? रेस्ट्रेन ऑफ ट्रेड वैसे नॉर्मली नहीं कर सकते, लेकिन इस तरह की रिस्ट्रिक्शन डाल सकते हैं। हमने पढ़ा था कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में जो एक्सेप्शन थी जहां पे लिखा था सर्विस लेवल एग्रीमेंट, याद है आपको? डन। तो इस तरह की रिस्ट्रिक्शन वहां पे डाली गई थी। तो उस चीज को डिफीट करने के लिए जो जी भाई साहब थे, इन्होंने एक कंपनी बना दी गिलफोर्ड नाम की ना, इन्होंने एक कंपनी बना दी गिलफोर्ड नाम की, और इन्होंने इसमें वाइफ को मेंबर रखा और बोला भैया वो सारे क्लाइंटों को फोन कर दिया, कल से आपको उस ऑफिस में नहीं, या मेरी बीवी वाले ऑफिस में आना है, हम यहाँ से आपको जो भी आपको हॉर्न वगैरह या जो भी आपको काम कराना है हम यहाँ कर देंगे। वो कंपनी छोड़ दी हमने, वहां मत जाना, क्लियर है, वो अच्छी नहीं है, बुराई करने लग गए। तो यहाँ पे एक तरह का हमारा एग्रीमेंट हो रखा था रेस्ट्रेन ऑफ ट्रेड वाला, तो हम लीगली उस एग्रीमेंट के बाहर नहीं जा सकते थे, लेकिन इन्होंने क्या करा, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर को मिसयूज करके क्लाइंट को सॉलिसिट करने की कोशिश करी। तो यहाँ पे इनकी कॉर्पोरेट व्हील को क्या कर दिया जाएगा, लिफ्ट कर दिया जाएगा और देखा जाएगा who is the behind the company और क्या इसकी इंटेंशन है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं करने दिया जाएगा और ये माना जाएगा कि आप दोनों सेपरेट नहीं हो, एक ही व्यक्ति हो और आपको, आप दूसरे के क्लाइंट को सॉलिसिट नहीं कर सकते। क्लियर है? किसी भी तरीके से, अगर आपका पहले एग्रीमेंट हो रखा था। क्लियर है या नहीं है? पढ़ा दूँ? आइए एक बार रीड मार लेते हैं। कह रहा है Guilford motor company versus home, कह रहा है in a former, in a former employee of the company कॉन, क्या लिखा है यार, covenanted not to solicit its customer. उसने ये वादा करा था कि भैया हम सॉलिसिट नहीं करेंगे एग्जिस्टिंग कस्टमर को, लेकिन ही form a company to carry out, carry on his business and it undertook the solicitation, सारा हक ला लूंगा आज मैं, and injunction was granted against him and the company to restrain them. तो वहां पे स्टे ऑर्डर मिल गया और ये बोल दिया भैया आप सॉलिसिट नहीं कर सकते। क्लियर है? क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आप सेपरेट लीगल एंटिटी को मिसयूज कर रहे हो किसी लॉ को डिफीट करने के लिए। क्लियर है? बोलिए क्लियर है? ये एनिमी वाला हो गया। मैडम रबड़ वाला बताओ क्या था? Workman employed in Associated Rubber Limited versus Associated Rubber Industry. अच्छा ये वाला केस किससे रिलेटेड था? गिलफोर्ड वाला लास्ट पॉइंट से ना, लास्ट पॉइंट से। लास्ट पॉइंट क्या बोलता है? Where the device of incorporation is adopted for the some illegal and improper purpose. हमने कंपनी किस लिए बनाई? इम्प्रॉपर पर्पस के लिए, बस क्लाइंट को सॉलिसिट करने के लिए बनाई, जो कि हम नहीं कर सकते लीगली। क्लियर है या नहीं है? बताइए। एक केस नहीं लिखा यहाँ पे, वो स्टडी मैट में होगा या नीचे लिखा है। एक केस गायब है यहाँ से। दिनशो मानिक जी है ना। आइए कोई नहीं, आप यहां से पढ़ लो, वो समझ में आ जाएगा। ये क्या है बेटा? कह रहा है फॉर्मेशन ऑफ कंपनी हुआ है to divide the income and avoid the tax and avoid any welfare law. क्या हुआ था इसमें दीदी बताइए? एक तरीके से भी बोल सकते हो आप। रबड़ वाला बताओ ना, बुक में रबड़ वाले में क्या हुआ था? Workman employed in Associated Rubber Industry Limited and Associated Rubber Industry Limited, bonus का केस था यहाँ पे।
लेबर लॉ होते हैं, लेबर लॉ की कंप्लायंस करनी होती है कि कुछ अगर आपके यहाँ प्रॉफिट आ रहा है कंपनी में तो जितने भी आपके यहाँ लेबर काम कर रहे हैं आपको एक मिनिमम बोनस देना है उन्हें, लेकिन ये तभी देना होता है जब आपके यहाँ प्रॉफिट आता है। लेट्स सपोज पच्चीस लाख, पच्चीस लाख का प्रॉफिट आ रहा है तो उसका कुछ परसेंटेज आपको देना पड़ेगा, बेसिक सैलरी का कुछ परसेंटेज आपको लेबर्स को देना पड़ेगा, यह आपके ऊपर लीगल ऑब्लिगेशन है। आगे उस बोनस को ना देने के लिए हमने एक दूसरी कंपनी बना दी और वहां से खर्चे दिखा दिए, अपनी इनकम आधी वहां पे शिफ्ट कर दी, डिविडेंड की इनकम थी, हम इन्वेस्टमेंट कंपनी थे, इन्वेस्टमेंट से पैसा कमाते थे, तो हमने क्या करा, एक दूसरी कंपनी बना दी और वहां पे कोई एम्प्लॉय हायर नहीं करा और जितनी भी इनकम थी वहां पे शिफ्ट कर दी सारी। अब वहां पे इनकम आ रही है लेकिन एम्प्लॉय नहीं है, बोनस किसको देना है, किसी को नहीं, यहाँ पे एम्प्लॉय है, यहाँ पे पैसा नहीं है। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है? मैं समझा देता हूँ दोबारा से। एक ए लिमिटेड है, मान लो इसके पीएनएल अकाउंट में हमारा पच्चीस लाख का प्रॉफिट आ रहा है, ठीक है। तो अगर हमारे पास अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है तो हमारे ऊपर ये बेटा लाइबिलिटी है कि हमें अगर हमारे पास एम्प्लॉय है तो हमें बोनस देना पड़ेगा, एक मिनिमम बोनस देना पड़ेगा। डन, ये आप पढ़ोगे। डन। तो हमने क्या करा, इस मिनिमम बोनस की जो हमारे ऊपर लीगल ऑब्लिगेशन है इससे बचने के लिए एक नई कंपनी खोल दी जिसका नाम मैंने बी लिमिटेड रख दिया और यहाँ की जितनी भी इनकम थी यहाँ पे शिफ्ट कर दी। अब यहाँ की जो इनकम थी जिसकी वजह से पच्चीस लाख का प्रॉफिट आ रहा था, मैंने यहाँ शिफ्ट कर दिया, अब प्रॉफिट यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे कोई प्रॉफिट नहीं है, यहाँ पे मैंने लॉस दिखा दिया पा-, पांच लाख रुपए का, यहाँ पे मैंने लॉस दिखा दिया पांच लाख रुपए का। अब लॉस आ गया तो यहाँ पे मेरे को बोनस नहीं देना पड़ेगा, तो मैं बोनस से बचने के लिए एक नई एंटिटी बना रहा हूँ जहां पे मैंने इनकम को अपने शिफ्ट कर दिया ताकि मेरे को बोनस ना देना पड़े। समझ में आ रहा है? तो इस तरह का काम नहीं चलेगा, ये बोला जाएगा ये दोनों सेम एंटिटी है और आपको बोनस देना पड़ेगा। क्लियर है बच्चे लोग? क्लियर है पक्का? आइए पढ़िए, केस समझ में आया? कह रहा है workman employed in Associated Rubber Industry Limited versus Associated Rubber Industry. कह रहा है a subsidiary company was form wholly by the holding company with no asset of its own except those transfer to it by the holding company. क्या करा हमने, एक नई कंपनी बना दी, उसमें कोई एसेट वगैरह नहीं है, बस नाम के लिए बना दी है और एसेट होल्डिंग से ही ट्रांसफर करी है उसमें, ठीक है। कह रहा है विद नो बिजनेस, इसका कोई बिजनेस भी नहीं था, and the income of its own except receiving the dividend from the share transfer to it by the holding company. जो हमने डिविडेंड की इनकम थी वहां पे ट्रांसफर कर दी, बस उसकी वही इनकम है, सही है। तो कह रहा है court held that the new company was formed as a device to reduce the profit of the holding company and thereby reduce the bonus to the workman. समझ में आ रहा है?
आ रहा है या नहीं आ रहा? बोलो बोलो, क्लियर है? हाँ, सेम ये टैक्स इवेजन में भी हो सकता है कि हम टैक्स को इवेड कर सकते हैं। जैसे हमारा जितना ज़्यादा प्रॉफिट आएगा उतना ही प्रॉफिट का परसेंटेज हमें कंपनी के अंदर टैक्स देना होता है। मिनिमम जो कंपनी का रेट है पच्चीस परसेंट का रेट है। अगर आप एक लाख रुपए कमाओगे तो पच्चीस हजार रुपए आपको टैक्स के रूप में देने हैं। डन। तो इस टैक्स से बचने के लिए हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कंपनी बना देते हैं और वहां पे इनकम को बांट देते हैं और खर्चे ज़्यादा ज़्यादा दिखा के लॉस दिखा देते हैं। समझ में आया? डिफरेंट डिफरेंट कंपनी दिखा दी, इनकम को बांट दिया और वहां पे खर्चे ज़्यादा दिखा दिए और लॉस दिखा दिया, बोला हमारा तो प्रॉफिट ही नहीं आ रहा, लेकिन इनफैक्ट प्रॉफिट आ रहा है, लेकिन हम बुक्स में दिखा रहे हैं कि नहीं आ रहा और कोई प्रॉफिट नहीं दे रहे, मतलब कोई टैक्स नहीं दे रहे। तो ये अगर टैक्स अथॉरिटी को पता चल गया कि आप इस तरह का काम कर रहे हो अलग अलग कंपनियां बना के, तो वो सबको मर्ज करके मानेगी और ये बोलेगी कि ये सारी कंपनियां एक ही यूनिट है और उसको प्रॉफिट के ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। हम्म, हम्म, हम्म। चलेगा नहीं अगर ये प्रूफ हो गया कि आपने जो दूसरी कंपनी है वो इनकॉर्पोरेट इसी पर्पस के लिए करी है, तो वो मर्ज करके ही मानी जाएगी, उसे सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं माना जाएगा, क्योंकि वहां पे आप बेटा मिसयूज कर रहे हो कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर का और आप इस वाले पॉइंट में फॉल कर जाओगे। Where the corporate entity is use to avoid और सर्कमवेट द टैक्स, यानी आप टैक्स को बचाने के लिए अलग अलग एंटिटी खोल रहे हो और टैक्स नहीं भरना चाह रहे हो। क्लियर है? और ये बोनस वाला हो गया, to avoid a legal obligation. Legal obligation है बोनस देना, तो अगर आप उसको अवॉइड कर रहे हो तो बेटा उस केस में भी आपकी कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट कर दिया जाएगा। समझ में आ रहा है? दिनशो मानक जी में बताओ क्या था? टैक्स वाला ही था उसमें, टैक्स वाला ही था दिनशो मानक जी में कि वो टैक्स को अवॉइड करने के लिए अलग अलग एंटिटी बना के खर्चे दिखा के टैक्स को अवॉइड करते थे। सही है? तो वो आप बुक से पढ़ लेना, वो मैंने आपको ओरली समझा दिया है। आ रहा है या नहीं आ रहा? लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील समझ में आया आपको? बच्चा लोग बोलो, क्या क्लासिफिकेशन ऑफ कंपनी हो गया अब हमारा देखना? अरे एक बार ये चार्ट देखना बच्चों, देखो classification of company based on liability था, company limited by share guarantee unlimited company, members में था OPC, private, public, small holding, subsidiary, associate, listed, unlisted, government, foreign, NPO, dormant, निधि। सब खत्म? आता है नहीं आता? सब आता है पक्का? आप स्टडी मैट से पढ़ लोगे? छुट्टी नहीं कर रहा मैं, जो हाँ हाँ कर रहे हो ना आप, अभी तो टाइम है, आ जाओ। सुनो बेटा, अब आपके पास सुनिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील का, ध्यान से सुन लो मेरी बात। वहां पे आपको सेपरेट लीगल एंटिटी भी डिस्क्राइब करना है, वहां पे आपको सोलमन वर्सेस सोलमन भी लिखना है, आपको वहां पे कॉर्पोरेट व्हील का मतलब भी समझाना है और लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट व्हील किस किस केसेस में होगी ये भी बताना है, अगर वो ज्यादा मार्क्स का आएगा तो। सिर्फ सिनारियो पूछेगा तो ये पांच सिनारियो आपको बताने पड़ेंगे कि किस किस केस में हमें कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट करना होगा। क्लियर है?
हो जाएगा। चलें आगे, आइए। कौन बोला? आपको आधा घंटा और पढ़ाऊंगा मैडम। आइए अब हम बात कर लेते हैं बेटा फॉर्मेशन ऑफ कंपनी की। चलो पढ़ा कुछ नहीं रहा, मैं थोड़ा सा समझा देता हूं, है ना, रख दिया मैंने, ठीक है। आप इतना गंदा गंदा एक्सप्रेशन दोगे तो कैसे ही पढ़ा पाऊंगा। सुनिएगा, पढ़ा नहीं रहा, पढ़ा नहीं रहा, हथियार उठाए हैं लेकिन चला नहीं रहा, बस ये दिखा रहा हूं। अब बात क्या चल रही है बेटा, फॉर्मेशन ऑफ कंपनी कैसे होती है फॉर्म, आप बताएं। मैं तो थोड़ा थोड़ा डिस्कस कर चुका हूं ना। क्या कैसे होगी फॉर्म? हम्म, दीदी बोलिए रजिस्ट्रेशन से। वेरी गुड, रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। हम नहीं सुन रहे आपकी बात, चुप हो जाओ, हमें मजा नहीं आ रहा। सिन नंबर क्या होता है, फुल फॉर्म? शाबाश शाबाश शाबाश। चलो अब मैं, मैं बता देता हूँ थोड़ा सा, दीदी ने सही बताया सब कुछ, लेकिन मैं थोड़ा सा और ज़्यादा सिंपल वे में बता देता हूँ। आप मेरे को बताओ, हमें कंपनी खोलनी है तो सबसे पहले क्या आएगा दिमाग में? एक आइडिया आएगा कि भैया हम किस चीज़ का धंधा करेंगे, किस चीज़ का काम करेंगे। सर हम स्पेक्स बेचेंगे। हम क्या करेंगे? स्पेक्स बेचेंगे, पीयूष गोयल बनेंगे, है ना, बीट करेंगे। क्या है उनका, कौन सा ब्रांड है? लेंस कार्ट की जगह चेंस कार्ट लाएंगे हम। सुनो, कोई भी धंधा अपन करेंगे, सही है, तो हमने डिसाइड कर लिया स्पेक्स को बेचेंगे हम। और प्लीज यार, अब आप ये डिसाइड करोगे कि आपको, आप कंपनी की बात कर रहे हैं तो हमें कंपनी फॉर्म करके ही धंधा करना है, प्रोप्राइटरशिप से भी आप कर सकते हो, मैं वहां नहीं जा रहा। तो हमने डिसाइड कर लिया हमें प्राइवेट लिमिटेड कंपनी बनानी है या पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनानी है। डन। तो हम क्या करेंगे बेटा, कंपनी बनाने के लिए मिनिमम कितने बंदे चाहिए? प्राइवेट में दो, पब्लिक में सेवन। तो अगर आप प्राइवेट बनाओगे तो दो, और अगर पब्लिक बनाओगे तो सेवन लोगों को आप अपने साथ लाओगे और उन्हें एज ए डायरेक्टर इंट्रोड्यूस करोगे। डन। उनमें से ही या अलग से आप किसी को प्रमोटर भी बना सकते हो। प्रमोटर हमारा छूट गया ऊपर से डेफिनेशन में से। मैं बता देता हूं, प्रमोटर का मतलब होता है एक ऐसा बंदा who brings the idea to incorporate the company, यानी जो आइडिया लेके आया है, जिसकी आइडियोलॉजी है कि भैया हम इस धंधे को बनाएंगे और इस पे काम करेंगे, वो प्रमोटर कहलाता है। या हम जिसका प्रोस्पेक्टस में नाम लिख देते हैं एज ए प्रमोटर, वो भी प्रमोटर कहलाता है। अगर मैंने अपनी कंपनी के प्रोस्पेक्टस में सलमान खान का नाम लिख दिया कि ये प्रमोटर है तो वो प्रमोटर कहलाएंगे, लेकिन उनका नाम लिखने के लिए भी एक प्रोसीजर है, उनके कंसेंट की जरूरत पड़ती है। समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा? तो प्रमोटर कौन होता है? हु ब्रिंग्स द आइडिया, या जिसका नाम मैंने प्रोस्पेक्टस में लिख दिया। डन। वो कौन होता है? प्रमोटर। तो मैं प्रमोटर इंट्रोड्यूस कर सकता हूँ, डायरेक्टर इंट्रोड्यूस कर सकता हूँ। जब मेरे सारे बंदे तैयार हो जाएंगे, उनकी नॉर्मल आईडीज वगैरह लगेंगी, केवाईसी डॉक्यूमेंट लगेंगे। केवाईसी डॉक्यूमेंट बोले तो Aadhaar card, PAN card, address proof, ID proof, photo, ये सारी चीजें मैं उनकी असेंबल करूंगा। और कंपनी का एक फॉर्म होता है कंपनी इनकॉर्पोरेट करने का, एमसीए के ऊपर स्पाइस के फॉर्म होते हैं, सिंप्लीफाइड प्रोफॉर्मा आप बना दिया गया है, स्पाइस की फुल फॉर्म होगी वहां पे आपकी बुक में, सिंप्लीफाइड प्रोफॉर्मा बनाया है to incorporate the new company, ठीक है। तो उसके थ्रू आप ऑनलाइन जाके वो सारे पेपर फॉर्म भर सकते हो। वो फॉर्म आप फिलअप कर दोगे, जैसे आपके कॉलेज का फॉर्म भरा जाता है यार, कॉलेज का भी तो फॉर्म भरते हो आप, अप्लाई करते हो, फिर वहां से अप्रूवल आती है कि भैया आप अब इस कॉलेज के स्टूडेंट हो। वैसे ही कंपनी का आप अप्लाई करोगे, कंपनी का उसमें आपको नेम डिसाइड करना पड़ेगा। नेम किसी दूसरी कंपनी से रिजेंबल नहीं होना चाहिए, नेम अलग होना चाहिए। नेम के बारे में डिटेल में आप आईपीसीसी में भी पढ़ोगे, ठीक है। नेम आपका यूनिक होना चाहिए। आप अगर प्राइवेट लिमिटेड लगा रहे हो तो उसके पीछे आप वर्ड प्राइवेट लिमिटेड लगाओगे, अगर आप पब्लिक खोल रहे हो तो उसके पीछे पब्लिक लगाओगे। आपको डायरेक्टर की, सुनिएगा, कंसेंट लेनी होगी, डायरेक्टर से एक सर्टिफिकेट लेना होगा कि वो सुनिए प्लीज, कि वो डिस्क्वालीफाई नहीं है, वो डायरेक्टर डिस्क्वालीफाई नहीं है और वो एलिजिबल है डायरेक्टर बनने के लिए। समझ में आ रहा है? आपको सब्सक्राइबर डिसाइड करने पड़ेंगे। सब्सक्राइबर कौन होते हैं? हेलो मैडम, सब्सक्राइबर कौन होते हैं? आपको सब्सक्राइबर डिसाइड करने पड़ेंगे कि इनिशियल शेयर होल्डर्स कौन बनेंगे आपके। सब्सक्राइबर कौन होते हैं? इनिशियल शेयर होल्डर्स, यानी जो पहली बार आपके शेयर होल्डर बन रहे हैं, वो मेमोरेंडम के ऊपर साइन करेंगे। मेमोरेंडम एक परफॉर्मा होता है जिसमें कंपनी के बायलॉ वगैरह लिखे होते हैं, मैं पढ़ाऊंगा डिटेल में। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन भी आपका तैयार होगा जिसमें रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे होंगे, ठीक है। तो जो सब्सक्राइबर होंगे, सुन लिए, सुनिए प्लीज, जो सब्सक्राइबर होंगे वो आपके जो इनिशियल डॉक्यूमेंट है, मेमोरेंडम वगैरह है, उनको क्या करेंगे बेटा, बोलो, उनको सब्सक्राइब करेंगे, यानी उनको साइन करेंगे और वहां पे वो लिखेंगे कितने कितने शेयर्स कितने कितने मेंबर ने लिए हुए हैं। डन। ये सारी डिटेल बना के एक सीए जो कि आप बनोगे प्रोफेशनल से ये सारी चीजें वेरीफाई करवा के हम एमसीए में फाइल करेंगे। क्या करेंगे? और प्रोफेशनल क्या वेरीफाई करेगा?
जो प्रोफेशनल उस पर साइन करेंगे वो ये वेरीफाई करेंगे कि ये जितना भी काम हो रहा है ये in with in the act हो रहा है, यानी within the provision of the Company Act 2013 हो रहा है। यहाँ पे Company Act 2013 का वायलेशन नहीं हो रहा और जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं यहाँ पे वो वेरीफाइएबल है, यानी आपने वो वेरीफाई कर लिए गए, कर लिए हैं और आपने वो फिजिकली वेरीफाई करके अपने सामने साइन कराए हैं। आप इस चीज़ को सर्टिफाई करते हुए वहाँ पे एमसीए में ये फॉर्म फाइल करोगे। तो एमसीए में एक रजिस्ट्रार साहब बैठे होंगे जो इन सब फॉर्म को देखते हैं, जांच करते हैं। वो इन सब फॉर्म को देखेंगे, जांचेंगे। अगर आपके फॉर्म में, सुन लीजिए, कोई डिस्क्रिपेंसी होगी, कोई दिक्कत होगी, हो सकता है आपने फोटो ऐसी लगा दी जिसमें कोई दिख ही नहीं रहा, मास्क पहन के फोटो लगा दी, आपने आधार कार्ड ऐसा लगा दिया ब्लर है, या कोई भी दिक्कत है एक्स वाई जेड आपके डॉक्यूमेंट में, तो वो क्या करेंगे बेटा, वहां से क्वेरी रेज करेंगे। क्या करेंगे? क्वेरी रेज करेंगे और वो उसमें लिख देंगे कि भैया ये ये दिक्कत है, इसको ठीक करो, रीसबमिट करो अपना फॉर्म। फिर आप रीसबमिट कर दोगे फॉर्म, और वो फॉर्म अगर उनको लगेगा, उनको ये लगेगा कि सारी चीज़ें वेल एंड गुड है, फिट है, सारी चीज़ें चेक हो रखी हैं, रिक्वायरमेंट जो है हमारे लॉ की वो फुलफिल हो रही है, तो वो वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन ग्रांट कर देंगे। और रजिस्ट्रेशन ग्रांट करते ही आपके पास आएगा सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन। क्या आएगा? Certificate of incorporation. जैसे बच्चा पैदा होता है तो उसके पास सबसे पहले क्या आता है? Birth certificate. वैसे ही कंपनी जब पैदा होती है तो कंपनी के पास क्या आता है? Certificate of incorporation. आप ये बोल सकते हो कि वो कंपनी का बर्थ सर्टिफिकेट है। उसी के साथ आपको क्या मिलेगा? एक कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर। क्या मिलेगा आपको? कॉर्पोरेट आइडेंटिफिकेशन नंबर, जिसको क्या बोलते हैं? सिन नंबर। डन। और साथ ही साथ जब आप फर्स्ट टाइम डायरेक्टर मिले बनेंगे तो आपको मिलेगा डिन, डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर। वो आपका यूनिक कोड होगा। आप किसी भी कंपनी में डायरेक्टर बनेंगे तो वही यूनिक कोड हर कंपनी में चलता हुआ चला जाएगा। तो ये डायरेक्टरी मेंटेन करने के लिए सिन और डिन का उन्होंने लॉन्च कराया एमसीए ने, जिसके थ्रू वो सारी डायरेक्टरी मेंटेन करते हैं, यानी सबकी रिकॉर्ड्स वगैरह को मेंटेन करते हैं। सुन लीजिएगा, ये सारा प्रोसेस आप खुद पढ़ सकते हैं, मैंने आपको समझा दिया। तो जो फॉर्मेशन से रिलेटेड जितना भी कंटेंट है ये आपको खुद पढ़ना है, बाकी आगे का जो बचेगा हम नेक्स्ट क्लास में बेटा उसको करेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही था। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने पेशेंस से सुना हमको। Thank you very much.